स्पेस में यदि किन्हीं दो लाइंस के डायरेक्शन रेशोज हमें ज्ञात हो और हमें उनके बीच एंगल फाइंड आउट करना हो तो हम कैसे काम करेंगे, इस लेक्चर में हमें यही सीखना है। बच्चों आपको कोई दो लाइंस के डायरेक्शन रेशोज पता है, सपोज कीजिए पहली लाइन के direction ratios A one B one C one के रेशो में है और दूसरी लाइन के डायरेक्शन रेशोज बच्चों A two B two C two के रेशो में है और हमें इन दोनों के बीच कोण ज्ञात करना है, हमें इन दोनों के बीच में एंगल निकालना है। हम लोग जानते हैं बच्चों किसी भी लाइन के डायरेक्शन रेशोज को हम इनफाइनाइट तरीकों से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बच्चों पहली जो लाइन हमें ज्ञात है जिसके direction ratios A one B one C one है, उससे जो वेक्टर बनेगा बच्चों वो कुछ इस प्रकार से बनेगा। भाई पहली लाइन जिसके दिक अनुपात A one B one C one के रेशो में है उसका जो वेक्टर बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा। भाई हम इन रेशोज को अगर किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दें या किसी कांस्टेंट नंबर से डिवाइड कर दें तो कोई हर्ज वाली बात नहीं, because we know direction ratios can be expressed in infinite ways. So यदि मैं इन सभी में किसी कांस्टेंट नंबर लेमडा वन का मल्टीप्लाई भी कर दूं तो कोई हर्ज वाली बात नहीं है। सो, पहली लाइन जिसके दिक अनुपात ये थे से बनने वाले वेक्टर को कुछ इस प्रकार से लिखा जा सकता है। इसी तरीके से बच्चों जो दूसरा वेक्टर होगा उसे मैं इस प्रकार से लिख सकता हूं। भाई उसके direction ratios A two B two C two हैं, उसके दिक अनुपात A two B two C two हैं, तो इससे बनने वाला जो वेक्टर होगा, जो सदिश होगा, उसे ऐसा लिखा जा सकता है। भाई आपने डायरेक्शन रेशोज को किसी कांस्टेंट नंबर लेमडा टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो कोई हर्ज वाली बात नहीं है। वही बात दिक अनुपातों को हम अनंत प्रकारों से व्यक्त कर सकते हैं। सो पहली लाइन जिसके direction ratios A one B one C one थे उससे बनने वाला वेक्टर ऐसा होगा, और ऐसे ही दूसरी लाइन जिसके डायरेक्शन रेशोज ऐसे थे उससे बनने वाला वेक्टर ऐसा होगा। और हमें तो जनाब इन दोनों के बीच में कोण ज्ञात करना, एंगल बताना है। हमें इन दोनों लाइंस के बीच एंगल बताना है, मतलब लाजमी है बच्चों हमें इन दोनों वेक्टर्स के बीच में एंगल बताना है। और किन्हीं भी दो वेक्टर्स के बीच में एंगल बताने का तरीका क्या होता है, भाई हम जानते हैं ए डॉट बी होता है modulus of A one modulus of A modulus of B into cosine theta, where theta is the angle between those two vectors. So बच्चों R1 dot R2 vector जो होगा वो कुछ ऐसा होगा। अब R1 के बारे में यदि आप देखें तो R1 क्या है बच्चों, lambda one A one I cap plus B one J cap plus C one K cap. ये हो गया बच्चों R1 vector, ये लिखे दिया हमने। और फिर R2 vector क्या, R2 vector को यदि आप देखें तो बच्चों वो है लेमडा टू इंटू क्या A two I cap plus B two J cap plus C two के कैप। ये फर्स्ट वेक्टर था, ये सेकंड वेक्टर था। और मॉडुलस आर वन क्या होगा बच्चों? मॉडुलस आर वन के बारे में बात की जाए तो मॉडुलस किस तरह से निकाला जाता है बच्चों? मॉडुलस निकाला जाता है under the root of A square plus B square plus C square. और यहाँ पर सभी में लेमडा वन भी है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, ये पहले वेक्टर का मॉडुलस यदि आप निकालेंगे तो पहले वेक्टर का मॉडुलस कुछ ऐसा होगा भाई, सभी में लेमडा वन का मल्टीप्लाई करना है और आपको फिर उनका स्क्वायर करना है तो कुछ ये पिक्चर बनेगी। So this is modulus of first vector. ऐसी सेकंड वेक्टर के बारे में बात की जाए तो सेकंड वेक्टर का मॉडुलस क्या होगा बच्चों, lambda two square whole into किसका, A two square plus B two square plus C two square into क्या बच्चों, कोसाइन थीटा। ये कुछ पिक्चर हमारे पास बन जाएगी। अब क्या होगा भाई, ये R one vector dot R two vector, आपने इन दोनों वेक्टर्स का स्केलर प्रोडक्ट करा और पहले वेक्टर का मॉडुलस कुछ ऐसा होगा और दूसरे वेक्टर का मॉडुलस कुछ ऐसा होगा इनटू कॉस थीटा। मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, मुझे उन दो रेखाओं के बीच कोण ज्ञात करना था जिनके दिक अनुपात मुझे ज्ञात थे और जिनके डायरेक्शन रेशियोज मुझे मालूम थे। सो, आ, पहली लाइन के डायरेक्शन रेशियोज ऐसे थे तो उनसे बनने वाला वेक्टर कुछ ऐसा होगा। इसी तरह से दूसरी लाइन से, दूसरे रेशियो से बनने वाला वेक्टर कुछ ऐसा होगा। इन दोनों के बीच में एंगल निकाल लेते हैं। अब एंगल निकालेंगे तो क्या करेंगे बच्चों, ये लेमडा वन लेमडा टू तो कांस्टेंट है या स्केलर नंबर्स हैं, उन्हें हमने ऐसा लिख दिया। और फिर डॉट प्रोडक्ट कैसा होगा बच्चों, आई का आई से multiply A one A two, फिर जे का जे से multiply B one B two, फिर के का के से multiply C one C two. और जही जहां तक आर एच एस की बात है बच्चों, ये स्क्वायर से बाहर आ जाएगा तो ये हो जाएगा लेमडा वन और क्या under the root of A one square plus B one square plus C one square. और फिर क्या यहां से लेमडा टू बाहर आ जाएगा तो चलिए लेमडा टू को बाहर निकाल दिया। और ये क्या होगा बच्चों, under the root of A two square plus B two square plus C two square into क्या बच्चों, कोसाइन थीटा। अब लेमडा वन लेमडा टू इन दोनों से कैंसिल हो जाएगा, कोई बात नहीं भैया, कैंसिल हो जाने दीजिए, दोनों तरफ कैंसिल हो गया। और कॉस थीटा की वैल्यू क्या आई, कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी बच्चों इससे A one A two plus B one B two plus C one C two whole upon क्या, होल अपॉन होगा जनाब under the root of A one square plus B one square plus C one square. और क्या बच्चों, under the root of A two square plus B two square plus C two square. कुछ इस प्रकार से आपके पास में आ जाएगा। तो दो रेखाओं के बीच में कोण यदि हमें उनके दिक अनुपात ज्ञात हो बच्चों तो किस भांति किस प्रकार से किया जाता है, होप आपको समझ में आ चुका है बच्चों। A one A two plus B one B two plus C one C two whole upon ये रूट रूट दोनों के आ गए। इस तरीके से हम इन दोनों लाइंस के बीच में एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं, इन दोनों रेखाओं के बीच में हम कोण ज्ञात कर सकते हैं। चलिए अब ये तो डायरेक्शन रेशियोज हमें पता थे, बाई चांस अगर हमें डायरेक्शन रेशियोज ना देते हुए वहां पर हमें डायरेक्शन कोसाइंस हमें दे देते, यदि इनकी दिक को जाए दे देते, सपोज कीजिए जो पहली लाइन है उसके डायरेक्शन कोसाइंस है L one M one N one, और इसी तरह से दूसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस क्या है बच्चों L two M two N two, तो किस प्रकार से करेंगे? हम जानते हैं कि डायरेक्शन कोसाइंस का रेशो वही होता है जो डायरेक्शन रेशोज का होता है, बट डायरेक्शन कोसाइंस जिस रेशो में होते हैं उसी को तो बोलते हो डायरेक्शन रेशोज। सो आप डायरेक्शन रेशोज दे रखे हैं तो ये, अदरवाइज क्या कर सकते हैं भाई, जिस रेशो में डायरेक्शन कोसाइंस है L one is to M one is to N one, किसके बराबर होगा, this will be equal to A one ratio A two, sorry A one ratio B one ratio C one. इसी तरह से L two L two L two M two N two के बारे में लिख सकते हैं। तो रेशो है तो इसीलिए हम ए वन ए टू की जगह पर L one L two plus M one M two plus N one N two लिख सकते हैं। और ये होल अपॉन में क्या होगा, होल अपॉन में होगा बच्चों L one square plus M one square plus N one square. और यहाँ पर क्या कुछ ऐसा ही भाई, चूंकि उसी अनुपात में होंगे सो आप ऐसा लिख सकते हैं। अदरवाइज आप यूं कर सकते हैं कि आप ए वन की जगह पर लिख दें एल वन लेमडा वन, और फिर बी वन की जगह पर लिख दें एम वन लेमडा वन, और सी वन की जगह पर लिख दें एन वन लेमडा वन। ऐसे तरह इसी तरह से A two B two C two, तो ए वन की जगह पर बी वन की जगह पर सी वन की जगह पर ये सारी वैल्यूज रखिए, और A two B two C two की जगह पर आप lambda two L two lambda two M two lambda two N two values रखेंगे। और वो रख देने के बाद में जब आप रखेंगे तो lambda one lambda two numerator denominator से कॉमन निकाल के कैंसिल हो जाना है। भाई ये तो कैंसिल हो जाना ही स्वाभाविक बात है, जैसे यहाँ पर कैंसिल हो गए तो कैंसिल हो जाने के बाद में ये पिक्चर बनेगी। और चूंकि हम जानते हैं L one M one N one या L two M two N two जो है बच्चों वो डायरेक्शन कोसाइंस दिक कोज्याएं हैं, और हमें एक बात पता है कि डायरेक्शन कोसाइंस के स्क्वायर का सम जो होता है वो वन होता है, डायरेक्शन कोसाइंस के स्क्वायर का सम जो होता है वो वन होता है। और इस तरीके से हमारे पास में क्या आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा L one L two plus M one M two plus N one N two, और ये पूरा वन हो गया, वन का स्क्वायर रूट भी वन होगा और इधर भी वन का स्क्वायर रूट जो होगा बच्चों वन होगा। तो ये इन तीनों का स्क्वायर का सम वन, रूट बी वन, इन तीनों के स्क्वायर का सम वन, रूट बी वन, सो ये पिक्चर आ जाएगी। और इस तरीके से आपके पास में क्या आ जाएगा बच्चों, इस तरीके से कॉस थीटा या कोसाइन ऑफ थीटा होगा बच्चों L one L two plus M one M two plus N one N two. So ये इन दोनों रेखाओं के बीच और कोण का सूत्र है, इन दोनों लाइंस के बीच एंगल का फार्मूला है। भाई दो लाइंस के बीच में एंगल क्या होगा, तो आप अगर डायरेक्शन रेशियोज दे रखे हैं तो ये, और डायरेक्शन कोसाइंस दे रखे हैं तो ये, इससे हमने ये फार्मूला लगाया। फार्मूला जो है हमने आ, क्या करा बच्चों, हमने डायरेक्शन रेशियोज पता थे, उससे हमने उन्हें वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करा, और फिर वेक्टर्स के बीच में एंगल कैसे निकाला जाता है हमने वही लॉजिक, वही कॉन्सेप्ट, वही एप्टीट्यूड यहां पर अप्लाई किया और इस तरीके से एंगल आ गया। सो दो लाइंस के बीच में एंगल का फार्मूला ऐसा है, जब रेशियोज दे रखे हो तो ये लगाएंगे, जब कोसाइंस दे रखे हो तो ये लगाएंगे। इसे अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा, कॉपी कर लीजिएगा। बच्चों मैं इसे मिटाऊंगा। सो देखिए हमारे पास में क्या आ गया, एंगल का फार्मूला जो है वो कुछ ये आ गया। मैं इसे ऐसा लिख देता हूँ, L one L two plus M one M two plus N one N two. चलिए साहब ये आपके पास में एंगल का फार्मूला आ गया। ये तब हमने किसके टर्म्स में निकाला, कोसाइन की टर्म्स में निकाला। अब यदि बच्चों मैं यहाँ पर जो है साइन थीटा अगर निकालना चाहूं, मैं अगर इन दोनों लाइंस के बीच में एंगल का साइन निकालना चाहूं, अभी कोसाइन निकाला है, तो साइन थीटा कैसे निकलेगा बच्चों? साइन थीटा जो होगा वो होगा क्या जनाब, वो होगा under the root of one minus cos square theta. तो चलिए under the root of one minus cos square theta, अब ये वन और कॉस थीटा का जहां तक सवाल है बच्चों रेशियोज के टर्म्स में, so A one A two plus B one B two plus C one C two, और होल अपॉन में क्या, under the root of A one square plus B one square plus C one square, और ये क्या A two square plus B two square plus C two square, और इस पूरे का स्क्वायर कर देंगे। कर दिया हमने। अब उसके बाद में क्या करेंगे, हम इन रूट का स्क्वायर कर देंगे, तो रूट का स्क्वायर हो जाने से तो रूट तो कैंसिल हो जाएगा, और ये आपके पास में क्या आएगा, चलिए आप इसका मल्टीप्लाई पूरा यहाँ पे कर देंगे तो ये हो जाएगा A one square plus B one square plus C one square, और फिर क्या इसी तरीके से A two square plus B two square plus C two square, और माइनस क्या A one A two plus B one B two plus C one C two, और ये, और फिर अपॉन में क्या, अपॉन में जो ये आपके पास में था ये क्या हो गया बच्चों, A one square plus B one square plus C one square, और यहाँ पर A two square plus B two square plus C two square. भाई स्क्वायर हो जाने से क्या हुआ, स्क्वायर हो जाने से ये हुआ ना कि रूट्स तो चले जाएंगे, तो ये पिक्चर आ जाएगी। अब आप इनका क्रॉस, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, भाई इसका इसमें मल्टीप्लाई करा, इसमें इसमें इसका इसमें, ऐसा नाइन टर्म्स आएंगे। वैसे यहाँ पर भी कुछ होगा, भाई आप पहले ए वन स्क्वायर का इन तीनों में मल्टीप्लाई करा, बी वन स्क्वायर का इन तीनों में मल्टीप्लाई करा, सी वन स्क्वायर का इन तीनों में मल्टीप्लाई करा, और यहाँ पर भी स्क्वायर खोलेंगे। अब जब ये सारा काम आप कर लेंगे, जब ये सारी मशक्कत आप लोग कर लेंगे, तो उसके बाद में फाइनली आप जो है इसे क्या पाएंगे, इस बेसिस पर साइन थीटा की वैल्यू जो होगी बच्चों वो क्या आएगी, मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख रहा हूँ, एज सच कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। आप इनके नाइन टर्म्स आएंगे, इसके छह टर्म्स आएंगे, उसमें से कुछ टर्म्स अगर जो सेम होते होंगे वो कैंसिल होना होंगे तो वो कैंसिल होंगे, नहीं होना होंगे तो जो भी फाइनली हमारे पास में जो आएगा बच्चों वो क्या आएगा, वो आएगा A one B two minus A two B one का होल स्क्वायर। इसी तरीके से क्या बच्चों, अब B one C two minus B two C one का होल स्क्वायर, और इसी तरीके से क्या C one A two minus C two A one का होल स्क्वायर।
और उसके डिनोमिनेटर में क्या होगा, उसके डिनोमिनेटर में होगा बच्चों under the root of A one square plus B one square plus C one square, और फिर क्या under the root of A two square plus B two square plus C two square. Root में क्यों आ रहे हैं भाई, रूट में आ रहे हैं, सिंपल सी बात है ना कि ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन जो है, ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन आपको रूट में दिखाई दे रहा है। भाई हुआ ये था कि मैंने यहाँ पर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को एक कॉमन रूट में रखा था, यहाँ पे मैंने दोनों को अलग अलग कर दिया, अदरवाइज आप नहीं भी अलग अलग करें तो भी कोई बात नहीं। तो ये आपके पास में साइन थीटा का फॉर्मूला आ गया। If you want to determine angle between two vectors in terms of sine, अगर आपको उस एंगल का साइन निकालना तो आप ये काम कर लेंगे, कोसाइन निकालना है तो आप ये काम कर लेंगे। अमूमन हम कोसाइन ही निकाला करते हैं, साइन तो बहुत कम निकाला करते हैं। और इन दोनों का रेशो जब लेंगे तो वो आ जाएगा टेन थीटा। और टेन थीटा क्या होगा बच्चों, टेन थीटा जो होगा वो लाजमी है बच्चों, एक सिंपल सी बात, साइन और कोसाइन का रेशो। अब इन दोनों का जब रेशो लेंगे, जब साइन और कोसाइन का रेशो लेंगे तो देखिए बच्चों, जो साइन का डिनोमिनेटर है वही कॉस का डिनोमिनेटर है, और साइन का डिनोमिनेटर और कोसाइन का डिनोमिनेटर सेम है, और सेम होने के कारण ये रेशो लोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। और फाइनली हमारे पास में क्या आएगा बच्चों, मैं उसे यहां लिख दे रहा हूं, आप समझ जाएंगे मेरे ख्याल से। आपके पास में क्या आएगा बच्चों, जब ये रेशो निकालने गए तो वहां आपके पास में क्या आएगा, A one B two minus A two B one whole square, और फिर क्या आप B one C two minus B two C one whole square, और प्लस क्या C one A two minus C two A one whole square, और होल अपॉन में क्या होगा, होल अपॉन में हो जाएगा बच्चों क्या, A one A two plus B one B two plus C one C two. Hope आपको ये सारी बात समझ में आई है। So this is tan theta. If you want to determine angle cosine तो आपके पास में ये है, साइन निकालना चाहते हो तो वो ये है, और टेन थीटा निकालना चाहते हो तो वो ये है। लगे हाथों में एक छोटी सी बात बता दूं बच्चों, ये तो अभी हम डायरेक्शन रेशियो के टर्म्स में कराकर डायरेक्शन कोसाइन के टर्म्स में करते तो क्या होता, यहाँ पर कोसाइन के टर्म्स में आता under the root of L one M two minus L two M one plus M one N two minus M two N one, और फिर क्या बच्चों N one L two minus N two L one. ये समझ सकते हैं आप, क्योंकि जब आप क्या करेंगे भाई, जिस रेशो में डायरेक्शन रेशोज होते हैं उसी रेशो में डायरेक्शन कोसाइन होते हैं, डायरेक्शन कोसाइन के रेशो के डायरेक्शन रेशोज कहा जाता है। ये तो सिंपल सी बात है ना भैया। सो आप इसकी जगह पर ये लिख सकते हैं, इसकी जगह पर ये लिख सकते हैं, इसकी जगह पर ये लिख सकते हैं। और जब आप ये लिखना चाहेंगे तो under the root of L one square plus M one square plus N one square की वैल्यू हो जाएगी वन। इसी तरह से under the root of L two square plus M two square plus N two square की वैल्यू भी हो जाएगी वन, तो वो तो वन वन हो गया, तो खेम ही खत्म हो गया। सो ये आपके पास में जो एंगल है बच्चों वो ऐसा आ जाएगा। तो ये भी आपके पास में आ गया, और यही पिक्चर आप यहाँ भी चला सकते हैं। जब ये पिक्चर यहाँ चलाएंगे तो क्या होगा, मैं लिख सकता हूं पर मुझे लिखने के लिए मिटाना पड़ेगा। मैं साइड में खड़ा हूं, वीडियो को पॉज कीजिए, कॉपी कर लीजिएगा। चलिए, सो कैसे करेंगे, अगर मैं किसकी टर्म्स में करना चाहूं, मैं अगर डायरेक्शन डीसीएस की टर्म्स में करना चाहूँ तो डीसीएस की टर्म्स में कैसे काम करेंगे बच्चों, ये देखिए। और डीसीएस की टर्म्स में करेंगे तो under the root L one M two minus L two M one का होल स्क्वायर। इसी तरीके से M one M N two minus M one N two, और इसी तरीके से N one L two minus L two L one इसका स्क्वायर, और अपॉन में क्या, अपॉन में आएगा L one L two plus M one M two plus N one N two. So ये आपके पास में बच्चों टेन थीटा आ चुका, स्पर्श ज्या आ चुकी कोण की। सो ये हमारे पास में एंगल का फॉर्मूला है। सो दो लाइंस के बीच में एंगल कैसे निकाला जाता है, कोसाइन की टर्म्स में, साइन की टर्म्स में, टेंजेंट की टर्म्स में। होप आपको समझ में आया। अब बच्चों यहाँ पर आते हैं इसके स्पेशल केसेस, यानी कि इसकी विशिष्ट परिस्थितियाँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। ये जो टॉपिक आप देख रहे हैं पूरी थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में इसकी भी आपको भर भर के जरूरत पड़ेगी। भाई थ्री डी में D C S, D R S, direction ratio, direction cosine की खूब जरूरत पड़ने वाली है, या जैसे जैसे आप आगे पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा। चलिए पहला केस, अगर बच्चों ये दोनों लाइंस के बीच में एंगल है 90 डिग्री, अर्थात दोनों रेखाएँ परस्पर लंबवत हैं। If both of these two lines are mutually perpendicular, यदि ये दोनों के बीच में एंगल 90 है तो क्या होगा, इन दोनों के बीच में अगर एंगल 90 होगा तो बच्चों लाजमी है कॉस थीटा हो जाएगा कॉस 90, और कॉस 90 की वैल्यू क्या होगी बच्चों, जीरो। कॉस 90 की वैल्यू जीरो, अर्थात ये जो एक्सप्रेशन आपके पास में आ रहा है ये एक्सप्रेशन हो जाएगा जीरो, और ये एक्सप्रेशन जीरो कब होगा जरा सोचिए, जरा सोचिए, ये एक्सप्रेशन जीरो कब होगा? तो ये एक्सप्रेशन जीरो तब होगा जब इस रेशो की वैल्यू जीरो हो, और कोई रेशो जीरो कब होता है, कोई रेशो जीरो तब होता है जब उसका न्यूमरेटर अंश जीरो हो। सो कॉस थीटा जीरो होगा मतलब ये रेशो जीरो होगा, ये रेशो जीरो होगा मतलब इसका न्यूमरेटर जीरो होगा, इसका न्यूमरेटर मतलब A one A two plus B one B two plus C one C two, या फिर यूँ कहूं कि L one L two plus M one M two plus N one N two की वैल्यू हो zero. So this has to be zero. A one A two plus B one B two plus C one, भाई रेशो जीरो कब होगा, जब उसका न्यूमरेटर जीरो हो, मतलब ये प्लस ये प्लस ये जीरो हो ऑब्वियसली, या फिर ये प्लस ये प्लस ये जीरो, बात एक ही है। सो बच्चों ये तो स्थिति आ गई कब, जब उनके बीच में कोण कितना है 90 डिग्री, अर्थात वो जो दोनों लाइंस हैं वो परस्पर लंबवत हैं, म्यूचुअली परपेंडिकुलर, उनके बीच में एंगल 90 डिग्री है। कॉपी कर लीजिएगा। और दूसरा केस बच्चों, अगर उन दोनों लाइंस के बीच में एंगल जीरो है, अर्थात वो दोनों लाइंस एक दूसरे के पैरेलल हैं। भाई वो कंडीशन थी परपेंडिकुलर की, लेकिन अब कंडीशन कौन सी, एंगल जीरो की। तो एंगल जीरो कब होगा आप जरा सोचिए। भाई एंगल जीरो तब होगा जब एंगल जीरो कब होगा, मतलब जब दोनों पैरेलल हैं, और दोनों पैरेलल हैं तो ऑब्वियसली बात है कि दोनों पैरेलल हैं तो आप यूँ कह सकते हैं कि आप एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो। When two vectors are parallel, maybe the directions are same, maybe the directions are opposite. अगर वो दोनों पैरेलल हैं, अगर वो दोनों पैरेलल हैं तो हो सकता है उनकी दिशाएँ समान हो या हो सकता है उनकी दिशाएँ विपरीत हो, पर अगर उनकी डायरेक्शन सेम है, डायरेक्शन अपोजिट है, पर एक बात कंफर्म है, if two vectors are parallel then definitely one vector can be expressed in form of another vector. In fact one vector can be expressed in form of another vector only when the two are parallel. If the two are not parallel to each other then we can not express one vector in form of another. तो ये पिक्चर बनेगी और इस स्थिति में क्या होगा, ये जो दूसरा वेक्टर था उसको आप पहले वेक्टर की फॉर्म में लिख सकते हो। आप यूँ कह लीजिए, आप बोल सकते हो ना भैया, आप एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के फॉर्म में कब लिख सकते हो, जब वो दोनों पैरेलल हों। तो जब दोनों पैरेलल हों तो उस स्थिति में क्या होगा, उस स्थिति में होगा जनाब ये कि ए टू और ए वन का रेशो बी टू और बी वन के रेशो और सी टू और सी वन का रेशो और सेम होगा। भैया आप if you are expressing one vector in form of another vector then आपको पता है कि ए टू ए वन मतलब इन तीनों के रेशो क्या होंगे, सेम होंगे। क्यों? क्योंकि अगर मैं किसी वेक्टर में किसी नंबर का मल्टीप्लाई कर भी देता हूं तो आ, उसके जो आई का कोफिशिएंट है, जे का कोफिशिएंट है, के कैप का जो कोफिशिएंट है वो सेम रहते हैं, वो उसी रेशो में चेंज होंगे। तो ऐसी पिक्चर बनेगी। आप इसको यूं समझ सकते हैं, या फिर आप इस बात को ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर इनके बीच में एंगल जीरो है, अगर इनके बीच में एंगल जीरो है तो इसका मतलब ये हो गया बच्चों कि साइन जीरो, साइन थीटा और साइन थीटा होगा साइन जीरो, और साइन जीरो की वैल्यू और कुछ नहीं बच्चों जीरो होगी। और साइन की वैल्यू जीरो मतलब क्या, ये रेशो जीरो, और ये रेशो जीरो कब होगा, जब इसका न्यूमरेटर जीरो हो। और इसका न्यूमरेटर जीरो कब होगा बच्चों, जब A one B two minus A two B one का whole square plus B one C two minus B two C one का whole square plus C one A two minus C two A one का होल स्क्वायर जीरो हो। भाई मैं फिर कह रहा हूँ आपसे, दो क्वांटिटीज का रेशो जीरो कब होता है? दो क्वांटिटीज का रेशो जीरो तब होता है जब उसका न्यूमरेटर जीरो हो। तो इसका न्यूमरेटर जीरो होगा, न्यूमरेटर जीरो होगा मतलब उसके रूट के अंदर जो क्वांटिटी लिखी वो जीरो हो। भाई ये वैल्यू जीरो होगी जब ये रेशो जीरो हो। ये रेशो जीरो कब हो, जब न्यूमरेटर जीरो हो। और न्यूमरेटर में कब जीरो होगा, जब रूट के अंदर जो लिखा हुआ है वो जीरो, जो न्यूमरेटर में जो लिखा है अगर वो जीरो है तो पूरी क्वांटिटी जीरो आएगी, तो ये जीरो हो जाना चाहिए। और ये जीरो कब होगा, भाई ये स्क्वायर है मतलब ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, ये स्क्वायर है मतलब ये भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, और ये भी स्क्वायर है मतलब ये भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी है। और आप यहां पर बोल रहे हैं कि तीन पॉजिटिव क्वांटिटी को ऐड कर रहे हैं, वैल्यू जीरो आ रही है, ऐसा कैसे संभव है? भेजा लगाइए भाई, ये भी एक हो सकता है ये जो ब्रैकेट के अंदर जो लिखा है ये नेगेटिव आ जाए, A one B two minus A two B one में भी नेगेटिव हो, मे भी नेगेटिव हो, लेकिन स्क्वायर कर देने से तो जनाब वो पॉजिटिव हो जाएगा। मे भी ये क्वांटिटी नेगेटिव हो, लेकिन स्क्वायर कर देने से तो भाई वो पॉजिटिव हो जाएगा, स्क्वायर कर देने से तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, हो सकता है क्वांटिटी नेगेटिव हो। तो तीन पॉजिटिव क्वांटिटी का सम जीरो कैसे संभव है? Sum of three positive quantities can be zero one.
When all those three quantities are equal to zero. Simple सी बात है बच्चों, जब ये भी जीरो हो ये भी, क्योंकि अगर इन तीनों में से कोई एक भी नॉन जीरो रहा, इन तीनों में से कोई एक भी नॉन जीरो रहा तो you can not obtain their sum zero. हमने पहले भी Mathematics में इस तरह की चीजें देखी हैं कि तीन पॉजिटिव क्वांटिटी का सम जीरो कब, तो तीन पॉजिटिव क्वांटिटी का सम जीरो तब, आ, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है। अब पॉज इसमें आपने ये ऐड करा, इसमें आपने ये ऐड किया और आप बोल रहे हैं तीनों का सम जीरो, तो ये कब संभव है? ये तब संभव है बच्चों जब तीनों जीरो हो। अगर तीनों में से कोई एक भी नॉन जीरो रहा ना तो सम जीरो नहीं हो पाएगा, तो ये तीनों को जीरो करना पड़ेगा। तो ये जीरो कीजिए, मतलब A one B two minus A two B one की वैल्यू जीरो, और ये वैल्यू जीरो मतलब ए वन बी टू बराबर ए टू बी वन, और इससे क्या आएगा, इससे आ जाएगा बच्चों A one upon A two बराबर क्या, अब B one upon B two आया। ये क्यों भाई, ये जीरो आया, ये जीरो आया तो इस माइनस वाले को जब आर एच एस पर ले जाओगे तो वो प्लस हो जाएगा, तो ये ए वन, ए वन के बटे में ए टू आ गया और ये बी वन के बटे में बी टू आ गया। समझ सकते हैं आप मेरे ख्याल से, ए वन के बटे में बी वन और ए टू के बटे में बी टू, तो ये पिक्चर बनकर आ गई। इसी तरीके से आप यहाँ पर B one C two minus B two C one को जीरो करेंगे और जब ये जीरो करेंगे तो बी वन सी टू बराबर हो जाएगा बी टू सी वन, और इससे आपके पास में आ जाएगा B one upon B two is equal to C one upon C two. हो आपको समझ में आ चुका है भाई, बी वन सी टू बराबर B two C one, C one इसके डिनोमिनेटर में आएगा तो B one upon B two, sorry B two इसके डिनोमिनेटर में आएगा तो B one upon B two, और इस सी वन के डिनोमिनेटर में सी टू आएगा तो ये आ गया। सो यहाँ अब पहले वाले को जब आपने जीरो किया तो उससे ये पिक्चर बनी, दूसरे वाले को जीरो किया तो उससे ये पिक्चर बनी। अब A one upon A two बराबर है B one upon B two, और B one upon B two बराबर है C one upon C two. B one upon B two बराबर C one upon C two भी आया और B one upon B two बराबर A one upon A two भी आया। सो कुल मिलाकर समरी क्या आई बच्चों, B one upon B two अब बराबर क्या, A one upon A two बराबर क्या, C one upon C two. So B one और बी टू का रेशो सी वन और सी टू के रेशो के बराबर है और वही रेशो ए वन और ए टू के रेशो के बराबर है। तो वही तो लिखा था मैंने यहाँ पर। अदरवाइज मैं एक साधारण सी भाषा में मैं ये समझ सकता था कि if two vectors are parallel then it means कि आ, जो है वो आप एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर की फॉर्म में एक्सप्रेस कर पा रहे हो। सो अगर कोई दो आ, ये दोनों लाइंस एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं तो उसकी सिचुएशन क्या बनेगी, और दोनों पैरेलल हैं तो सिचुएशन क्या बनेगी। पैरेलल है तो इसका मतलब एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो, या यूं बोला जाए कि A two upon A one बराबर B two upon B one बराबर C two upon C one. Otherwise I can say A one B one C one का ratio A two B two C two के बराबर होगा।
अर्थात अगर दोनों पैरेलल हैं तो पहली लाइन के डायरेक्शन रेशो और दूसरी लाइन के डायरेक्शन रेशो सेम रेशो में होंगे। भैया आपने अगर किसी लाइन के पैरेलल कोई लाइन ले ली तो उससे उसके दिशा में कोई अंतर नहीं आया। Direction ratios is simply a symbolic representative of the direction. ये आपको एक डायरेक्शन के बारे में बता रही है। अब जब दोनों पैरेलल हो गए तो डायरेक्शन रेशोज सेम रेशो में रहेंगे केवल। जैसे हम किसी वेक्टर में अगर किसी कांस्टेंट नंबर का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हम आ, उसी डायरेक्शन में एक नया वेक्टर निकाल देते हैं जिसका मैग्नीट्यूड पिछले वेक्टर के मैग्नीट्यूड का लेमडा टाइम्स है। वही बात होती है। सो, अगर दोनों पैरेलल हैं तो क्या होगा, रेशोज सेम रेशो में होंगे। जिस रेशो में ये वही रेशो में ये। होप आपको ये बात समझ में आई है, इसे कॉपी जरूर कर लीजिएगा। बच्चों हमने तो कोसाइन भी निकाला, एंगल हमने एंगल के लिए कोसाइन का फार्मूला भी लिखा, साइन का फार्मूला भी लिखा और टेंजेंट का फार्मूला भी लिखा। बट आप लोग आगे जैसे जैसे पढ़ेंगे आप तो मालूम पड़ेगा कि हमें कोसाइन की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी। हमारा काम मोस्टली उसी से ही होगा। साइन और टेंजेंट तो मैंने आपको लिखा दिए, कभी कभार कोई सम में जरूरत पड़ जाएगी, यदा कदा पड़ेगी नहीं, ऐसा भी नहीं पड़ेगी, बट रेयरली पड़ेगी। हम आगे चल के जो भी काम करने वाले हैं उसमें हमारा कोसाइन से ही ज्यादा वास्ता पड़ेगा। एनीवेज अभी क्या करना है मुझे, मुझे दो लाइंस के बीच में एंगल कैसे निकाला जाता है ये मुझे समझ में आ चुका है। कॉपी कर लीजिएगा, अगर नहीं किया हो तो भैया वीडियो को पीछे ले जा करके एक सिंपल से सम कर लेते हैं। भैया हमें दो लाइंस के बीच में एंगल बताना है जबकि उनके डायरेक्शन रेशियोज टू थ्री माइनस वन और वन फोर टू के रेशो में है। Find angle between two lines, direction ratios are in this ratio. ये लीजिए। सो क्या होगा बच्चों, आ, हम उनके बीच में एंगल का फॉर्मूला देखें तो कॉस थीटा क्या होगा, कॉस थीटा होगा A one A two plus B one B two plus C one C two और होल अपॉन में क्या, under the root of A one square plus B one square plus C one square और ये क्या, under the root of A two square plus B two square plus C two square. अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, दो और तीन चौक बारह होते हैं, फोर्टीन में से टू गए तो ट्वेल्व बचेंगे। मैंने सही करा मेरे ख्याल से तो भैया कैलकुलेशन, तीन चौक बारह और दो चौदह में से दो गए बारह, और ये क्या आया बच्चों, चार और नौ तेरह और एक चौदह, तो ये रूट फोर्टीन, ठीक बात है। और यहाँ पर क्या बच्चों, सोलह और चार बीस और एक इक्कीस, तो ये रूट ट्वेंटी वन। तो ये हमारे पास में एंगल का फार्मूला आ गया, भैया एंगल आ गया। हमसे पूछा था दोनों लाइंस के बीच में एंगल बताइए, तो वो ये आ गया। बच्चों अब एक बात और लगे हाँ तो आपको बता दूं मैं कि अगर कोई दो लाइंस के बीच में एंगल आपको बताना है, किन्हीं दो लाइंस के बीच में एंगल आपको बताना है, तो जाहिर सी बात है उनके बीच में अगर एंगल थीटा है तो निश्चित रूप से उनके बीच में एंगल पाई माइनस थीटा भी होगा। भाई एक लाइन पर पूरा एंगल होता है पाई 180 डिग्री, सो अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा एंगल पाई माइनस थीटा नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। If this angle is theta then this is going to be pi minus theta. So जैसे ये आया, अब इसी सब में अगर आपसे पूछ लेते कि चलिए दोनों लाइंस के बीच में एंगल बताइए, आपने बता दिया। लेकिन बाई चांस अगर आपसे ये पूछ लेते कि चलिए साहब दोनों लाइंस के बीच में ऑब्ट्यूस एंगल बताइए, दोनों लाइंस के बीच में ऑब्ट्यूस एंगल बताइए। तो ऑब्ट्यूस एंगल क्या आएगा बच्चों, ये आपके पास में एक एंगल ये आया, तो ये कॉस थीटा आया। अब थीटा की वैल्यू क्या आई, cos inverse 12 upon root fourteen into twenty one. अगर इसमें कुछ कैंसिल हो सकता है सिंप्लीफाई करने के बाद तो वो आप करिएगा, वो मैं नहीं करूंगा। अब आपसे क्या पूछ लिया, ऑब्ट्यूस एंगल। अब आप देखिए ये तो जो वैल्यू आपके पास में आ रही है ये पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, और हम जानते हैं कोसाइन थीटा जो होता है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में यानी कि 0 से 90 डिग्री के बीच में पॉजिटिव होता है। 0 से 90 डिग्री के बीच में कोसाइन पॉजिटिव होता है, मानते हैं इस बात को, परफेक्ट। अब ये पॉजिटिव है मतलब ये जो एंगल आया ये एक्यूट आया। अगर ऑब्ट्यूस एंगल पूछेंगे तो ऑब्ट्यूस एंगल कौन सा होगा, ये एक्यूट वाला है तो ऑब्ट्यूस वाला जो एंगल होगा वो पाई माइनस थीटा होगा, यानी कि pi minus cosine inverse 12 upon 14 into ये आप ऐसा लिख सकते हैं, या इसे आप cosine inverse minus of 14, spelling mistake हो रही थी भैया, ये लीजिए 14 इंटू ट्वेंटी वन ऐसा लिख सकता हूं मैं, आ, क्योंकि मैं जानता हूं cosine inverse of minus x होता है pi minus cos inverse x, cos inverse minus x, cos inverse minus x को हम, आ, pi minus cos inverse x लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। सो यहाँ pi minus cos inverse x लिख दिया जाए या ऐसा लिख दिया जाए, यही बात है बच्चों। तो अगर आपसे एंगल पूछा है तो वो ये ऐसा आ चुका है, लेकिन अगर प्रिसाइजली वो आपसे ऑब्ट्यूस एंगल ही बोलते तो फिर वो ये, वो ये वाला आएगा। ये कौन सा वाला एंगल, ये एक्यूट वाला आया, ये एक्यूट वाला आया। अगर ऑब्ट्यूस वाला पूछे तो वो आप ऑब्ट्यूस वाले को ऐसा भी लिख सकते हो, ऐसा भी लिख सकते हो, क्योंकि pi minus cos inverse x को आप कॉस इनवर्स माइनस एक्स लिख सकते हैं। कॉपी कर लीजिएगा। चलिए एक और सम कर लेते हैं बच्चों हम लोग। हमें ये कहा है कि किन्हीं दो लाइंस के डायरेक्शन रेशियोज हैं तीन चार बारह और माइनस टू थ्री और लेमडा के रेशो में। किन्हीं दो लाइंस के डायरेक्शन रेशियोज इन दो रेशियोज में हैं। If they two are mutually perpendicular then find value of lambda. यदि वो दोनों परस्पर लंबवत हों, यदि वो दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हों, then find value of lambda. Lambda का मान बताइए यदि दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर। वीडियो को पॉज करके कीजिएगा। अब अगर ऐसा है तो बच्चों स्वाभाविक सब बात है, क्या होगा ऐसी स्थिति में A one A two, A one A two, B one B two plus C one और सी टू की वैल्यू होगी जीरो। ये आप जानते हैं। If two lines are mutually perpendicular then A one A two plus B one B two plus C one C two equals to zero. तीन दूना छह, चार तीन बारह, ये आ जाएगा छह प्लस बारह lambda is equals to zero. Solving this will give you the value of lambda which is nothing but minus half. So hope you have got. एक अगला सम कीजिएगा।
हमें यह कहा है साहब कि किसी क्यूबॉइड की कॉटरमिनस एजेस हैं ए, बी और सी। किसी क्यूबॉइड की कॉटरमिनस एजेस की लेंथ है ए, बी और सी के रेशो में। Find angle between those two. Fine, sorry sorry sorry, एक मिनट। किसी cuboid, there is a cuboid whose coterminous edges length are A, B and C respectively. Find angle between any of two diagonals. किन्हीं भी दो विकर्णों के बीच में कोण ज्ञात कीजिए। वीडियो को रोकिए और करिए। किन्हीं भी दो डायगोनल्स के बीच में एंगल आपको बताना है। वीडियो को रोक करके कीजिएगा बच्चों, अगर अभी भी आपने नहीं करा हो तो। देखिए आपके पास में एक क्यूबॉइड है, ये रहा एक क्यूबॉइड, ये रहा बच्चों एक क्यूबॉइड रहा, और इसकी कॉटरमिनस एजेस, जैसे एक की लेंथ है ए, एक की लेंथ है बी और एक की लेंथ है सी। और आपको क्या बताना है, इसके कोई भी दो डायगोनल्स के बीच में एंगल करना है आपको। कैसे करेंगे? वीडियो को पॉज करके कीजिए अगर अभी भी आपने नहीं करा हो तो, क्योंकि भैया ये बेईमानी नहीं करने का कि अरे यार हमने तो नहीं करा, हमको कौन देख रहा है। भाई कोई देख रहा है या नहीं देख रहा, आप देख रहे हैं अपने आप को, बस वही बात है। और हमें क्यों किसी के देखने की चिंता करना, भैया हमारा रिजल्ट ऐसा बने कि सब हमारी तरफ देखें तब मजा आएगा। तो वो अगर आपको सबको दिखाना है कि देखो भैया क्या धांसू, क्या स्ट्रॉन्ग, क्या पावरफुल, क्या खतरनाक किस्म का मैंने रिजल्ट बनाया, तो उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। आपको एक क्यूबॉइड दे रखा बच्चों, वो क्यूबॉइड मैं ऐसा इमेजिन कर सकता हूं। ये लीजिए, मैं एक काम करता हूं भैया, मैं उस क्यूबॉइड को, जो है कोऑर्डिनेट एक्सिस पर ही रख देता हूं। ये लीजिए, ये मैंने क्यूबॉइड ले लिया कुछ ऐसा हमारे पास में। ये लीजिए, मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा। ये रहा क्यूबॉइड। मैंने क्या करा, क्यूबॉइड की कॉटर्मिनस एजेस जो है वो कोऑर्डिनेट एक्सिस पर ही ले ली, ले ली। अब देखिए इसका एक वर्टेक्स ओ ओरिजिन पर है, उसके कोऑर्डिनेट्स हो गए जीरो जीरो जीरो। ये वर्टेक्स जो है इसको मैंने नाम दिया ए। अब ये एज लेंथ है ए, ये वाली जो एज है इसकी लेंथ है ए, तो जाहिर सी बात है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों, ए जीरो जीरो। इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ए जीरो जीरो होंगे। भाई इसकी भुजा की लंबाई मैंने ए सपोज कर ली, तो ये होगा ए जीरो जीरो। क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस है तो वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट बिल्कुल लाजमी है जीरो होंगे होंगे। ऐसे ही मैंने इसको नाम दिया बी, इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए जीरो बी जीरो। क्यों? क्योंकि ये वाली जो एज लेंथ है वो आपको गिवन है बी है, ये वाली भुजा की लंबाई बी है।
अब वाई एक्सिस है तो एक्स और जेड जीरो होंगे। ऐसे ही इसको मैंने नाम दे दिया सी, तो ये क्या होंगे, ये होंगे जीरो जीरो सी। भाई ये जेड एक्सिस है, आप डायग्राम में देख लीजिए, आपके समक्ष लिखा हुआ है, क्योंकि वो जेड एक्सिस है इसलिए जेड कोऑर्डिनेट उसका छोड़कर बाकी एक्स और वाई दोनों जीरो होंगे। ये आ गया। तो इस तरीके से हमारे पास में ये चार वर्टाइसेस तो उसको डिसाइड हो गए। भाई मैंने एंगल निकालना है तो मैंने आसान करने के लिए मैंने क्या करा, उसकी जो तीन कॉटर्मिनस एजेस थी, उसकी जो तीन आसन्न भुजाएं थी, उनको मैंने X X axis, Y axis और जेड एक्सिस के अलॉन्ग ही मान लिया और उसका एक कॉर्नर मैंने एक कॉर्नर को ओरिजिन कंसीडर कर लिया, तो ये आ चुका। अब आपके पास में चलिए इसको आपने नाम दिया डी, तो अब डी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे जरा भेजा लगाइए। भाई ये आपके पास में है ए डिस्टेंस, वो आपके पास में बी डिस्टेंस, तो डी जो है इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे A B zero. X coordinate, चूंकि ये एक्स एक्सिस के along distance you can see here A है, वाई एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्टेंस है वो बी है, लेकिन चूंकि वो एक्स वाई प्लेन में ही रखा है डी, इसलिए उसका जो जेड कोऑर्डिनेट होगा वो जीरो होगा। इसी तरीके से ये वाला जो आपको दिखाई दे रहा है इसको मैं नाम देता हूं चलिए ई। तो ई क्या होगा जरा इमेजिन कीजिए, ई कहाँ रखा है आपके पास में, ये क्यूब, क्यूब जो है वो इस तरह से रखा हुआ है, तो ये जो ई जो आएगा वो कौन से प्लेन में आएगा भाई, ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, और ये कौन सी एक्सिस है, जेड एक्सिस है। ये एक्स एक्सिस, ये जेड एक्सिस, सो ये जेड एक्स प्लेन में होगा, और जेड एक्स प्लेन में होगा तो वाई जीरो होगा, और वाई जीरो होगा तो ये लीजिए ये आ चुका भाई, ये आपके पास में जेड एक्सिस है, बहुत अच्छी बात है। तो ये जेड एक्स प्लेन हो गया, और जेड एक्स प्लेन हो गया तो क्या होगा, वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो हो गया, एक्स कोऑर्डिनेट ए और जेड कोऑर्डिनेट सी आ चुका, तो ये ई हो गया। इसी तरीके से ये जो आपके पास में है एफ, अब एफ के बारे में अगर आप भेजा लगाएं, जरा दिमाग लगाएं, तो एफ कहाँ आ रहा है, थ्री डी में सोचना पड़ता है बस हल्का फुल्का, बहुत बहुत बड़ा इमेजिनेशन नहीं है। अभी जो एफ आ रहा है वो कहीं यहाँ आ रहा है, और एफ यहाँ पर आएगा, ये कौन सी एक्सिस है, वाई एक्सिस है, और ये कौन सी एक्सिस है, जेड एक्सिस है, तो ये वाई जेड प्लेन होगा, और वाई जेड प्लेन होने के कारण एक्स तो जीरो हो गया और वाई हो गया बी और जेड हो गया सी। होप आपको समझ में आ रहा है। थ्री डी में थोड़ा थोड़ा सोचना है बस, सिंपल। भाई ये मेरे पास में ये क्यूबॉइड बॉक्स इसके अंदर रखा हुआ है, तो एक कॉइन, एक कॉर्नर तो इसका ओ ही हो गया जीरो जीरो जीरो, फिर ये हो गया ए, ए जीरो जीरो, क्योंकि एक्स एक्सिस थी इसलिए वाई जेड जीरो हो गया, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। और ये जेड एक्सिस पर आएगा क्योंकि बाहर की तरफ है, जेड एक्सिस पर आएगा तो इसमें वाई और एक्स जीरो हो जाएंगे जैसा कि आप पा रहे हैं। और ये जो आपके पास में होगा जो वाई एक्सिस पर ऊपर आएगा उसमें एक्स और जेड जीरो होंगे। फिर आपके पास में ये जो कॉर्नर आएगा ये कहाँ आएगा, ये कौन सी एक्सिस है, ये जेड एक्सिस थी, और यहां पर अगर जैसे आप लेते हैं तो ये कौन सा होगा भाई, इसको ओरिजिन सपोज करा तो ये जो होगा आपके पास में ये कौन सा प्लेन बन रहा है, ये आपके पास में वाई एक्सिस थी ऊपर और बाहर थी जेड एक्सिस, तो वाई जेड प्लेन आ गया, और वाई जेड प्लेन में एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा।
वाई वाई जेड में एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा, ये आपके पास आ गया। इसी तरीके से ये कौन से प्लेन में आ रहा है, एक्स वाई प्लेन में आ रहा है, तो इसमें एक्स कोऑर्डिनेट है, वाई कोऑर्डिनेट है, लेकिन जेड फिर वही बात है जीरो है। और यहाँ पर अगर आप ई को देखें, यहाँ पर आ रहा है वो, तो ये एक्स एक्सिस थी, ये जेड एक्सिस थी, तो जेड एक्स प्लेन में आ रहा है, इसलिए वाई जीरो हो गया। और यहाँ पर ई एफ और हमारे पास में अब एक और कौन सा कोऑर्डिनेट बचा भैया, जी। जी जो होगा वो जरा दिमाग लगाइए वो कहाँ पर है, वो यहाँ पर कहीं आ रहा है स्पेस में, यहाँ कहीं मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा, या बाहर। तो यहाँ पर क्या होगा, एक्स एक्सिस के अलॉन्ग डिस्टेंस ए, वाई एक्सिस के अलॉन्ग डिस्टेंस बी और जेड एक्सिस के अलॉन्ग ये बाहर की तरफ है, इसलिए C. So coordinates of G are A, B and C. Hope you are getting that. I repeat, G is lying here, G यहां पर है, तो जी यहां पर होने पर क्या होगा, X coordinate A, Y coordinate B और बाहर की तरफ है इसे Z coordinate C. X coordinate A इस तरफ है, वाई कोऑर्डिनेट इधर है इसलिए बी, और बाहर की तरफ है इसे Z coordinate C. सो जी के कोऑर्डिनेट्स भी आए आपके पास में, सभी के कोऑर्डिनेट्स आ चुके हैं। और आपको क्या करना है, किन्हीं भी दो डायगोनल्स के बीच में एंगल निकालना है। और एंगल निकालने के लिए हम कैसे काम करेंगे भाई, आप यहाँ पर लेक्चर देख रहे हैं कौन से टॉपिक पर, angle between two lines, और दो लाइंस के बीच में एंगल कैसे निकाल रहे हैं, कब निका, आ, किस किस कंडीशन में, जबकि आपको उनके डायरेक्शन रेशियोज पता है। तो आपको लाजमी है बच्चों डायरेक्शन रेशियोज निकालने पड़ेंगे। अब जरा दिमाग लगाइए यहाँ पर आ, कितने डायगोनल्स पहले तो बन रहे हैं, कितने डायगोनल्स बन रहे हैं, जरा देखा लगाइए दिमाग। आपके पास में कौन कौन से डायगोनल बन रहे हैं भैया, आप स्पेस में बैठे हैं, स्पेस में काम कर रहे हैं, तो आप डायग्राम देखकर समझ में आ रहा होगा। यहां पर आपके पास में चार डायगोनल्स बन रहे हैं। एक डायगोनल बन रहा है ओजी, ओ जी, ओ को जी से ज्वाइन करा। आप जिस रूम में बैठकर इस लेक्चर को देख रहे हैं, आप वहां पर इमेजिन कर सकते हैं आपको चार डायगोनल्स मिलेंगे। एक डायगोनल ओ और जी को मिला के बनेगा, ऐसे ही एक किसको मिलाकर बनेगा, एक डायगोनल बनेगा ओ जी को मिलाकर, एक बनेगा सी डी को मिलाकर, सी और डी को। देखिए जो अपोजिटली हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। ऐसे ही एक आपको मिलेगा एफ ए, एफ ए और एक मिलेगा आपको बी ई। मेरे ख्याल से ही आपको समझ में आ रहा होगा, आराम से आप इत्मीनान से चेक कर लीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है। वीडियो को रोक करके आप देख सकते हैं। थ्री डी में सोचना है भाई जो अपोजिट हो, भाई जैसे मैं जिस रूम में हूं ऐसा एक डायगोनल मुझे मिल जाता है, ऐसा एक डायगोनल मुझे मिल जाता है, भाई एक डायगोनल मुझे ऐसा मिला, एक डायगोनल मुझे ऐसा मिलेगा, एक डायगोनल मुझे ऐसा मिलेगा और एक मुझे ऐसा मिलेगा। ऐसे कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। आप जिस रूम में बैठे हैं, जैसा मैंने आपसे कहा, उस रूम में आप इमेजिन कर सकते हैं, अब बिल्कुल जो अपोजिटली कॉर्नर हो, एक उस तरफ ऊपर जा रहा है तो एक इस तरफ नीचे जा रहा है, एक उस तरफ ऊपर जा रहा है तो एक इस तरफ नीचे जा रहा है, एक इधर ऊपर इधर नीचे, एक इधर ऊपर और एक इधर नीचे। होप आपको ये समझ में आ रहा होगा। भाई आप भी किसी रेक्टेंगुलर रूम में ही बैठे होंगे, मैं ऐसा मान सकता हूं, और अगर रेक्टेंगुलर नहीं है तो अपने आप को रेक्टेंगुलर रूम में मान लीजिए।
सो, जो उस कॉर्नर इस कॉर्नर के अपोजिट, ऐसे ही बीई को, ऐसे ही सी डी को, ऐसे ही एफ ए को, तो इस तरीके से आपके पास में चार डायगोनल्स बनेंगे। तो आपको चार में से किन्हीं दो डायगोनल्स के बीच में एंगल बताना है। अब फोर में से दो के बीच में एंगल निकालना है तो भाई परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगाइए, फोर सी टू। एन में से दो को चुनने का तरीका एन सी आर होता है, तो एन में से टू यानी फोर में से टू को यानी फोर सी टू यानी छह तरीके से एंगल निकाला जा सकता है बच्चों, छह कोण आएंगे लाजमी है। सो हम डायरेक्शन एंगल निकालना है और एंगल कैसे निकलेगा जब डायरेक्शन रेशियोज पता हो। और आप जरा ध्यान कीजिए प्रीवियस लेक्चर में we people have seen direction ratios of a line joining points x one y one z one x two y two z two किस रेशियो में होते थे बच्चों? किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड के दिक अनुपात x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one के रेशो में होते हैं। तो यहां पर आपके पास में क्या होगा, आप डायरेक्शन रेशियोज निकालिए किसके, ओजी के। तो ओजी के डायरेक्शन रेशियोज कैसे निकलेंगे बच्चों? आपको मैंने जैसा आपको बताया मैंने कि किन्हीं दो points x one y one z one, x two y two z two को ज्वाइन करने वाले लाइन सेगमेंट के डायरेक्शन रेशियोज इस रेशो में होते हैं। तो यहां पर क्या होंगे बच्चों, ओजी के बारे में बात करी जाए तो ओजी के डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, A two minus A one, B two minus B one, C two minus C one. भाई A two minus A one, B two minus B one, C two minus C one. So this comes out as A B C. तो ये इस रेशो में हो गए। इसी तरीके से अगर डायरेक्शन रेशोज मैं सी डी के निकालूं तो सी डी के क्या होंगे, और सी डी के डायरेक्शन रेशोज निकालने हैं तो A two minus A one, A two minus A one, B two minus A two minus A one, बहुत अच्छी बात, B two minus B one, बहुत अच्छी बात, और C two minus C one मतलब ये। सो यहां क्या आ गए बच्चों, ए बी और माइनस सी के रेशो में। Hope you have getting, you are getting that. भाई A two minus A one तो A minus zero, B two minus B one मतलब बी माइनस जीरो, और C two minus C one मतलब zero minus C. So this is nothing but what we are talking about. Likewise, if I want to determine the direction ratios of F A, F A is again a diagonal, so the direction ratios would be in ratio of, आप इसमें से, uh, x2 minus x1, x2 minus x1, b2 minus b1, uh, c2 minus c1. So this is minus A ratio B ratio C. भाई x2 minus x1, y2 minus y1, z2 minus z1, बहुत अच्छी बात। और इसी तरीके से यदि मन खे करना, भाई अभी कौन सा डायगोनल मेरे पास बचे बी ई, मैं बी ई के बारे में बात करूं तो बी ई के बारे में बात की जाए तो क्या होगा, बी ई तो क्या होगा, A two minus A one, X two minus X one, बहुत अच्छी बात, Y two minus Y one, बहुत बढ़िया, और भैया ये C two minus C one मैं आपको एक एक डायगोनल के डायरेक्शन रेशियोज मैंने आपको बताए हैं, A two minus A one, B two minus B one, C two minus C one. तो ये आपके पास आ गए।
आप इनमें से किन्हीं भी दो डायगोनल्स के बीच में एंगल बताइए। तो इनमें से किन्हीं भी दो डायगोनल्स के बीच में एंगल, तो मैं काम करता हूं, मैं एंगल निकालता हूं, एंगल बिटवीन, आप कोई भी दो ले लेता हूं। चलिए मैं काम करता हूं ओ जी एंड एफ ए, इन दोनों के बीच में एंगल निकालता हूं। तो इन दोनों के बीच में एंगल कैसे निकलेगा बच्चों? मैंने दो में से कोई भी चार में से दो पकड़ लिए, तो उन दोनों के बीच में एंगल क्या होगा? उन दोनों के बीच में जो एंगल होगा बच्चों वो होगा A one A two plus B one B two plus C one C two, A one A two B one B two C one C two whole upon, whole upon क्या, A square plus B square plus C square, और फिर ये, ये स्क्वायर, ये स्क्वायर। आई रिपीट, एंगल कैसे निकलेगा बच्चों? A one A two plus B one B two plus C one C two whole upon under the root of A one square plus B one square plus C one square, और यहां भी वही पिक्चर बनेगी। अब क्या होगा बच्चों, ये क्या आया, minus A square plus B square plus C square, minus A square plus B square plus C square, और यहां स्क्वायर करेंगे, यहां भी स्क्वायर करेंगे, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, और ये root of A square plus B square plus C square है, ये भी root of A square plus B square plus C square है। भाई ये तो तुमको दिख रहा है, लेकिन ये अगर आपको दिख रहा है कि तो माइनस ए का स्क्वायर है तो माइनस का स्क्वायर प्लस ही तो होता है। सो जो ब्रैकेट में ये लिखा हुआ यहां पर आएगा वही लिखा हुआ यहां पर आएगा। सो ये एंगल का फार्मूला ये आ गया, ये लीजिए। सो एंगल का फार्मूला क्या आ जाएगा बच्चों? एंगल जो आया वो आया minus A square plus B square plus C square upon ये। अभी मैंने प्रिसाइजली किन दोनों के बीच में एंगल निकाला है? अभी मैंने निकाला है ओजी और एफए के बीच। ऐसे ही ओजी और सीडी के बीच निकालो, ओजी और बीई के बीच में निकालो, सीडी एफए के बीच में निकालो, सीडी बीई के बीच में निकालो, एफए बीई के बीच में निकालो। मैंने कहा ना अच्छे तरीके से आएंगे भाई। इसका इन तीनों के साथ हो गया, फिर इसका इन दोनों के साथ, फिर इसका इसके साथ हो गए छह आएंगे। सो अभी प्रिसाइजली मैंने ओजी और एफए के बीच में एंगल निकाला, मेरे ख्याल से समझ में आया होगा बच्चों। किन्हीं भी दो लाइंस के बीच में एंगल अगर आपको निकालना है तो आपको उनके डायरेक्शन रेशियोज मालूम करने हैं। So you people were interested in determining angle between two diagonals, so naturally we people were interested in determining direction ratios of any of two diagonals. मुझे किन्हीं भी दो, आ, विकर्णों के दिक अनुपातों की गणना करनी थी। I just wanted to determine, uh, direction ratios. तो डायरेक्शन रेशियोज मैंने निकाले इस तरीके से, एंगल ये आ गया। अभी मैंने प्रिसाइजली ओ जी और एफ ए के बीच में निकाला। ऐसी जैसे मैंने कहा कि आप इन दोनों के बीच में या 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 इन दोनों के बीच में निकाल सकते हो, तो वो जो एंगल आपके पास में आएगा, मैं डायरेक्ट अगर आपको बताऊं तो वो जो एंगल होंगे, मैं बिल्कुल इस बात से सहमत हूं, हंड्रेड परसेंट सहमत हूं कि ऐसा नहीं है कि वो जो छह एंगल्स होंगे वो सेम होंगे, वो छह एंगल्स डिफरेंट होंगे। हम हमारे दिमाग में आए कि सर वो कोई भी छह में से कोई भी एंगल निकालेंगे तो दो, वो छह एंगल सेम होंगे क्या? नहीं, एक्चुअली में अगर देखा जाए तो वो ये आएगा, इस तरह से जो एंगल आएगा आपके पास में वो ये कुछ आएगा, उसका जो फार्मूला आएगा वो आपके पास में ये आएगा। भाई वो छह में, वो जो छह एंगल्स होंगे वो डिफरेंट होंगे, plus minus plus minus plus minus. मतलब ये है कि आप इन जैसे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में तो प्लस ही आएगा पक्का है, लेकिन न्यूमरेटर में क्या होगा, आप इन दो को प्लस कर दीजिए, इसको माइनस कर दीजिए, इन दो को प्लस कर दीजिए, इसको माइनस कर दीजिए, इन दो को प्लस कर दीजिए, इसको माइनस, इन दो को प्लस, इसको माइनस, इन दो को प्लस, इसको माइनस, और इन दो को प्लस, और फिर इन दो को प्लस करा इसको माइनस, या इन दो को माइनस करा इसको प्लस। आप ये नहीं कर सकते कि आप तीनों को प्लस कर दें या तीनों को माइनस कर दें, वो संभव नहीं है। एक्चुअली अगर आप देखेंगे तो आपको न्यूमरेटर में आठ केसेस मिलेंगे, क्योंकि दो केसेस के, दो केसेस के, दो केसेस के, फिर वही पी एंड सी लगाइए, आठ आपको यहाँ पे आठ वैल्यूज मिल जाएंगी, यहाँ पर आपको आठ वैल्यूज मिलेंगी। एक बार तीनों को प्लस लिया, एक बार तीनों को माइनस करा, दो को प्लस तीसरे को माइनस, दो को प्लस तीसरे को माइनस, इस तरीके से। आप, आप जरा ध्यान कीजिए, जैसे हमने पिछले, पिछले लेक्चर में ही करा कि ऐसी कितनी लाइंस पॉसिबल हैं जो कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ में सेम एंगल बनाती है, तो हमारे पास में आठ लाइंस आई थी। आप ध्यान कीजिए, एक बार तीनों को प्लस करा, तीनों को माइनस, दो को प्लस, दो, दो को माइनस, वो वाला बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर होगा। अब यहाँ पर आपके पास में एस तो आपको आठ वैल्यूज दिख रही है, पर उन आठ वैल्यूज में से दो वैल्यूज आप डिस्कार्ड कर दीजिए। क्यों? क्योंकि जब तीनों को प्लस कर लोगे तो रेशियो कैंसिल होकर कॉस थीटा की वैल्यू आएगी वन, और कॉस थीटा की वैल्यू वन मतलब दो डायगोनल्स एक दूसरे के पैरेलल हैं। क्या ये संभव है? हरगिज नहीं है भाई। दो डायगोनल्स क्यूबॉइड में कभी पैरेलल हो ही नहीं सकते, तो वो वाला केस गया। और एक बार तीनों को माइनस कर दिया तो ये रेशो कैंसिल होने के बाद माइनस वन आएगा, कॉस थीटा की वैल्यू माइनस वन तब होती है जब थीटा की वैल्यू वन एटी डिग्री होती है। मतलब दो डायगोनल्स एक दूसरे के पैरेलल तो हैं पर उनके बीच में एंगल वन एटी डिग्री है। Is that possible? वो भी संभव नहीं है। सो वो भी केस चला गया। तो बचे क्या, इसको दो को प्लस करा, इसको माइनस करा, इन दो को प्लस करा, इसको माइनस करा, इन दो को, ऐसे आपके पास में छह केसेस जो बचेंगे वो वाले आपके पास लेने होंगे। सो ये हमारे पास में पक्का है, दो को प्लस तीसरे को माइनस करना या दो को माइनस तीसरे को प्लस करना। इस तरीके से आपके पास में चार डायगोनल्स हैं, उनके बीच में फोर सी टू तरीके से छह एंगल्स आएंगे और वो एंगल्स क्या होंगे, होप आपको समझ में आया बच्चों। तो किन्हीं भी दो विकर्णों के बीच में कोण ज्ञात करना था तो आपको उन दोनों विकर्णों के दिक् अनुपात, उनके डायरेक्शन और रेशियोज आपको फाइंड आउट करना थे। कॉपी करिएगा, मैं साइड में खड़ा हूं, ये लीजिए भैया डायग्राम भी कॉपी कर लीजिएगा, पहले डायग्राम कॉपी कीजिए और उसके बाद में एंगल निकालिए। चलिए लगे तो अगर हमें यहां पर क्यूबॉइड ना देते हुए, यदि मुझे क्यूबॉइड ना देते हुए क्यूब दे दिया होता, एक ऐसा क्यूब जिसकी एज लेंथ ए है, एंगल बताइए किन्हीं भी दो डायगोनल्स के बीच, जरा वीडियो को रोक करके आप ही कर लीजिए। तो उस केस में क्या होगा बच्चों, जैसे ये ए जीरो जीरो है, ये ये जीरो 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 है, ये ऐसा कुछ होगा। अब अगर उसके एज लेंथ ए है तो ये सभी, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ऐसे, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे बच्चों जीरो ए जीरो, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे जीरो ए ए। भाई आ, क्यूब है ना, तो क्यूब में तो क्या होगा, सभी साइड्स की लेंथ इक्वल होती है, तो मैंने एज लेंथ ए मान ली, अगर नहीं भी दे रखी होती तो भी कोई बात नहीं थी, मैं मान लेता। तो ये आपके पास में ऐसा कुछ हो जाएगा।
अगर वो क्यूब होगा तो बस क्या होगा, सारी साइड्स लेंथ इक्वल हो जाएंगे। तो यहां सब जगह ए ए ए, जहां जहां भी बी और सी लिखा वहां भी ए ए कर देंगे। बी और सी, भाई क्यूब हो गया तो बी बराबर सी बराबर ए होगा, लाजमी है। सो आप रख देंगे यहां पर। तो जैसा आपने यहीं रखा, मान लीजिए ये एंगल निकालेंगे तो क्या होगा, ये माइनस ए स्क्वायर, ये plus A square plus A square, चलिए जनाब, और ये A square plus A square plus A square, और फिर न्यूमरेटर में टू ए स्क्वायर में से ए स्क्वायर गया तो बचा ए स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में ये थ्री ए स्क्वायर, ये दोनों आपस में cancel, this is one by three. So what I conclude, I conclude that theta is equal to cos inverse of one by three. So ये थीटा की वैल्यू आ चुकी बच्चों, आपके पास में कोण आ चुका दोनों डायगोनल्स के बीच में। सो ये, अ, कोई भी दो, कोई भी दो के बीच में एंगल निकालेंगे वो हर बार यही आना है, पक्की बात है। Cos inverse one by three, cube में एंगल सेम हो जाएगा because of symmetry. Cube के किन्हीं भी दो डायगोनल्स के बीच में एंगल निकालेंगे तो वही आएगा, या तो कॉस इनवर्स वन बाय थ्री आएगा या cos inverse minus one by three आएगा, और वो तो आना ही है ना, क्योंकि अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा पाई माइनस थीटा होना ही है। एक एंगल अगर थीटा है, भाई एक बार, अ, दो को प्लस कर दिया तीसरे को माइनस कर दिया, या दो को माइनस कर दीजिए तीसरे को प्लस कर दीजिए, तो ये जो वन बाय थ्री आया वन बाय थ्री ना होते हुए माइनस वन बाय थ्री होगा, माइनस वन बाय थ्री होगा तो वो तो भैया ऑब्ट्यूस हो गया। तो दो वेक्टर्स के बीच में, दो, अ, लाइंस के बीच में अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा पाई माइनस थीटा आना है, ये हम जानते हैं, तो उस बेसिस पर वो हो जाएगा। सो ये आपके पास में आ चुका बच्चों। एक, अ, सम आप और कीजिएगा। There is a line in space which subtends angles alpha, beta, gamma and delta with diagonals of a cube. There is a line in space which subtends angle alpha, beta, gamma and delta with diagonals of a cube. Prove that, prove that summation of sin square alpha 8 by 3. त्रिविम में एक रेखा किसी घन के विकर्णों के साथ क्रमशः अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा कोण बनाती है। सिद्ध कीजिए समेशन साइन स्क्वायर अल्फा की वैल्यू एट बाय थ्री। वीडियो को रोकिए और करिए, वीडियो को पॉज करके कीजिएगा। बच्चों देखिए, पहले तो मैं आपको बताऊं, मेरे पास में कोई क्यूब है, है ना, और एक कोई लाइन है, तो मैं पहले इसे मिटाए देता हूं। चलिए अभी देखिए बच्चों, आपके पास में हाँ, एक लाइन है स्पेस में जो इस क्यूब के चारों डायगोनल्स के साथ में अल्फा बीटा गामा और डेल्टा एंगल बना रही है। तो पहले एक काम कीजिए, क्यूब को आप ऐसे ही ड्रॉ कर लीजिए। कर लिया आपने, ये कोऑर्डिनेट्स ये होंगे, ये ये होंगे, ये ये होंगे, ये ये होंगे, वो सब समझ गए आप। अब उसके बाद में ये जो डायरेक्शन रेशोज आएंगे वो क्या आएंगे मैं लिखे दूं। चलिए, क्यूब के डायगोनल्स के डायरेक्शन रेशोज, तो क्यूब के डायगोनल्स के डायरेक्शन रेशोज कैसे निकालेंगे जरा आप निकालिए। पहले ओजी के निकालिए, तो ओजी के क्या होंगे, A minus zero, A minus zero, A minus zero. Hope आपको समझ में आ चुका होगा ये तो। So this is A A A. इसी तरीके से सी डी के निकालेंगे तो वो A minus zero, A minus zero और जीरो माइनस ए। सो क्या आ गया ये ए ए माइनस ए। ऐसे ही एफ ए, एफ ए के निकालेंगे तो वो क्या होंगे, आ, आपके पास में zero minus A, A minus zero, A minus zero. So क्या आ गया बच्चों ये माइनस ए, ए और ए, बहुत अच्छा है। और बी ई के बारे में बात की जाए तो बी और ई, ई, ई के कोऑर्डिनेट्स क्या आ रहे हैं भाई, ई के कोऑर्डिनेट्स जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं ए जीरो ए। सो वो क्या होंगे, X two minus X one करेंगे, Y two minus Y one करेंगे, Z two minus Z one करेंगे। सो ये ए माइनस ए और ए, ठीक है साहब। तो ये आपके पास में चारों डायगोनल्स के डायरेक्शन रेशोज आ गए। अब स्पेस में कोई लाइन है, स्पेस में कोई, जैसे ये मान लीजिए लाइन है, चार डायगोनल्स हैं, वो चारों डायगोनल्स के साथ में जो एंगल बना रही है वो अल्फा बीटा गामा डेल्टा बना रही है। सो, वो जो लाइन है स्पेस में उसके let direction ratios of line in space are A1, B1, C1. Let direction ratios of line in space are A1, B1, C1 respectively. मान लिया वो जो लाइन है हमारे पास में, जो स्पेस में कोई लाइन आपको गिवन है, आपसे कहा there is a line in space, उस लाइन के डायरेक्शन रेशियोज मैंने A one B one C one मान लिए, चारों डायगोनल्स जो थे वो आपके पास में ये आ गए, आ गए, बहुत अच्छी बात है। और अब आपसे क्या बोला है, ये जो लाइन है ये डायगोनल्स के साथ में क्या एंगल बना रही है, अल्फा बीटा गामा और डेल्टा। अब पहला वाला जो डायगोनल है उसके साथ में उसने एंगल अल्फा बनाया, तो जरा लगाते हैं हम एंगल के लिए फार्मूला। तो कॉस थीटा क्या होगा, कॉस थीटा क्या होगा भाई, आपको कोई दो लाइंस के बीच में एंगल निकालना है तो आप कैसे निकालते हो, कोई दो लाइंस के बीच में यदि आपको एंगल निकालना है तो आप कैसे निकालते हो, A one A two, A one A two plus B one B two plus C one C two, यही फार्मूला होता है। भाई आपको बोला है ना कि ये जो लाइन है, ये जो लाइन है ये पहले वाले डायगोनल के साथ में कितना एंगल बना रही है, alpha. There is a line in space which subtends angle alpha.
With one of the diagonal of the cube. तो इन दोनों के बीच में एंगल अल्फा है और किन्हीं दो लाइंस के बीच में एंगल आपको पता है, तो फार्मूला क्या लगता है, A one A two plus B one B two. अब उसमें से एक लाइन तो क्या हो गई डायगोनल और दूसरी लाइन ये हो गई, तो ये और अपॉन में क्या, under the root of A square plus B square plus C square, और ये A square plus B square plus C square. ये लीजिए A one A two plus B one B two plus C one C two upon this and this हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब इन दोनों में से, इन, इन तीनों में से मैंने क्या कॉमन निकाला, ए कॉमन निकाला, तो A one plus B one plus C one, और यहाँ A square plus A square plus A square क्या होगा, और रूट हट जाएगा थ्री ए स्क्वायर, सो वो हो जाएगा रूट थ्री ए और अपॉन में क्या A one square B one square और सी वन स्क्वायर। और यहाँ ए से ए क्या हो गया बच्चों, कैंसल, ए से ए कैंसल, सो ये आपके पास में आ गया A one plus B one plus C one और होल अपॉन में कितना, three upon A one square plus B one square plus C one square. So ये, अ, कॉस अल्फा आपके पास में आया है। भाई there is a line in space, वो जो लाइन आपको दे रखी है मैंने उसके दिक् अनुपात अपनी तरफ से माने हैं alpha beta, uh, sorry A one B one और सी वन। अब ये बोला है कि ये जो लाइन है ये डायगोनल के साथ में एंगल अल्फा बना रही है, तो आपने वो लगा दिया। भाई इन दोनों के बीच में एंगल अल्फा है तो उस बेसिस पे ये आ गया कॉस अल्फा की वैल्यू। हम्म, बहुत अच्छी बात है। ऐसे ही जो दूसरा डायगोनल है, मतलब ये दूसरा डायगोनल इस लाइन के साथ में कितना एंगल बना रहा है, बीटा। दूसरा वाला जो डायगोनल जिसके दिक् अनुपात आपके पास में ये बनकर आए, वो इसके साथ में क्या एंगल बना रहा है, बीटा। तो हम कॉस बीटा लगाते हैं, तो कॉस बीटा क्या होगा, इन दोनों के बीच में एंगल, इन दोनों के बीच में एंगल निकालेंगे तो A one A two plus A one A two plus B one B two, B one B two plus C one और सी टू। होप आपको समझ में आया। भाई जो दूसरा डायगोनल है वो गिवन लाइन के साथ में एंगल बीटा बना रहा है, so A one A two plus B one B two plus C one C two whole upon में क्या, A one square, A one square plus B one square plus C one square, और इधर क्या आपके पास में A one square plus B one square plus C one square, ये आया। अब यहां भी वही पिक्चर बनेगी, यहां से ए ए, अ, रूट थ्री ए आएगा, वो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, और यहां अगर आप देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, A one plus B one minus C one, और होल अपॉन में आप आराम से करके देख लीजिए बच्चों, अ, रूट थ्री टाइम्स तो आएगा ही आएगा। एक मिनट, ये लीजिए A one square plus B one square plus, uh, C one square, ये आ चुका, ये कॉस बीटा आया आपके पास, ये कॉस अल्फा की वैल्यू आई, ये कॉस बीटा की वैल्यू आई। होप आपको ये समझ में आ चुका है। भाई पहले वाले डायगोनल ने गिवन लाइन के साथ में एंगल अल्फा बनाया था, दूसरे वाले डायगोनल ने गिवन लाइन के साथ में एंगल बीटा बनाया था, तीसरे वाले डायगोनल ने, तीसरे वाले डायगोनल ने गिवन लाइन के साथ में एंगल गामा बनाया था। भाई पहले डायगोनल ने अल्फा एंगल बनाया था, दूसरे डायगोनल ने बीटा एंगल बनाया था, तीसरे डायगोनल ने गामा एंगल बनाया था। तो वैसे ही जैसे आपने ये करा, ऐसे तीसरे डा-, तीसरा वाला निकालिए, तो मैं मेरे ख्याल से ये दो, अब आप इन दोनों के बीच में A one A two plus B one B two plus C one C two करेंगे तो कॉस गामा की वैल्यू मैं आपको बता रहा हूं, कॉस गामा की वैल्यू मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं बच्चों, मेरे ख्याल से अब ये तो आप कर सकते हो, अपॉन में अंडर द रूट ऑफ ये कुछ आएगा। सो ये तीसरा वाला डायगोनल आपके पास हो गया। ऐसे ही ये जो डायगोनल है ये इस गिवन लाइन के साथ में एंगल कितना बना रहा है, डेल्टा। तो cos delta, cos delta equals to क्या होगा, A one A two plus B one B two plus C one C two. बहुत अच्छी बात है। तो कॉस डेल्टा की वैल्यू यदि आप निकालेंगे, so what exactly you are finding that you are finding A one minus B one plus C one और होल अपॉन में क्या, three into A one square plus B one square plus C one square, ये ब्रैकेट क्लोज। सो ये आपके पास में, अ, कॉस अल्फा की वैल्यू आई, वो कॉस गामा की वैल्यू आई, कॉस बीटा की वैल्यू आई और कॉस डेल्टा की वैल्यू आई आ गई। अब ये पूरा सब कुछ कॉपी कर लीजिएगा बच्चों, क्योंकि बोर्ड की जगह बड़ी सीमित है, ये आप बना लीजिएगा। और हमें प्रूव करना है समेशन साइन स्क्वायर अल्फा, मतलब sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma plus sine square delta, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma plus sine square delta की वैल्यू मुझे क्या प्रूव करनी है, एट बाय थ्री। तो उसके लिए मैं एक काम करता हूं बच्चों, ये आपके पास आया, ये तो आपने कर ही लिया है, अब आप लगे हाथों एक काम ये कीजिए कि cos alpha cos beta cos gamma cos delta निकाल दिया आपने। अब आप एक काम कीजिए, आप cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma plus cos square delta, इसकी वैल्यू निकालिए। तो इसकी वैल्यू क्या होगी भाई, कॉस अल्फा की वैल्यू क्या है, कॉस अल्फा की वैल्यू है A one plus B one plus C one और होल अपॉन में three into A one square plus B one square plus C one square, ये कॉस अल्फा की वैल्यू आई। फिर कॉस बीटा, कॉस बीटा की value A one plus B one minus C one और होल अपॉन में क्या, ये आपके पास आया, ये लीजिए, ये कॉस स्क्वायर बीटा और फिर कॉस गामा, कॉस गामा की वैल्यू वहां पर आपके पास में है, तो ये लीजिए भैया। थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन वर्क ज़्यादा करना पड़ेगा, पर कोई बात नहीं भाई, सवाल है तो सवालों का हल भी निकालना पड़ेगा। कुछ कुछ सवाल थोड़े बड़े होते हैं, है इजी पर it is taking some time. So ये कॉस अल्फा आ गया, कॉस बीटा आ गया, कॉस गामा आ गया, और कॉस डेल्टा का मान ये है, तो मैं इसे यहां लिख देता हूं A one minus B one plus C one, और होल अपॉन में कई है भाई साडे कोल, साडे कोल हैगा भाई ए, फड़ो भाई तुसी। अब क्या करेंगे, तो लीजिए जनाब ये आ गया आपके पास में। एक अच्छी बात यहां पर कम से कम ये तो है कि सभी का डिनोमिनेटर सेम है, और सभी के हर का मान समान है, और सबका डिनोमिनेटर सेम होने से कम से कम मेरे को कुछ तो आ, रियायत मिलेगी, कुछ ना कुछ और राहत मिलेगी। तो चलिए जनाब अब आप इन सबको, आ, इन सबका एलसीएम निकाल लीजिए। मैंने मुझे समेशन किसका निकालना है, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma plus sine square delta, पर मैंने कोसाइन में काम करा क्योंकि मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी एक बात कही थी कि हमने एंगल के फार्मूले के लिए लगाया तो कॉस और साइन दोनों के या इवन टेन का भी लिखा है, लेकिन हमारे लिए आसान क्या रहेगा कि हम कॉस में ही ज्यादा काम करेंगे। आसान क्या मतलब यूज टू हम उसी के ही होते हैं एक्चुअली। एनीवेज अब आप इसका स्क्वायर कीजिए। अब इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, इसका स्क्वायर होगा A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, A square plus B square plus C square plus twice A B plus twice B C plus twice C A. और यहां पर आप खोलिए, सो यहां पर क्या होगा, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. लेकिन हुआ क्या, ये नेगेटिव था, so A square plus B square plus C square plus twice A B plus twice B C plus twice C A, ये आपके आपके पास में, पर ये माइनस है इसलिए वो दोनों माइनस हो गए। होप आपको ये बात समझ में आई है। ऐसे ही आप तीसरे वाले को खोलिए, तो तीसरे वाले को खोलेंगे तो क्या होगा, A one square plus B one square plus C one square minus two A B plus two B C minus two C A. और ये माइनस में क्यों आया, ए वन वाले, ए वन वाले माइनस में क्यों आया, क्योंकि आप देख रहे होंगे ये माइनस है तो जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव, जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो भी नेगेटिव। और ऐसे ही यहां पर अगर आप देखें तो ये क्या होगा बच्चों, ये होगा A one square plus B one square plus C one square, और फिर ये twice A one B one minus twice B one C one और plus twice C one A one.
और होल अपॉन में जो है बच्चों वो हर बार सेम आ रहा है, और हर बार सेम आने से क्या होगा, वो आपका स्क्वायर हो जाएगा तो रूट हट जाएगा, और ये मेरा दिल प्यार का दीवाना आ जाइए भैया यहाँ पर। अभी क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपके पास में आपने इसका स्क्वायर खोला तो A square plus B square plus C square plus twice A B plus twice B C plus twice C. ऐसे ही यहाँ पर करेंगे, चूंकि ये नेगेटिव था इसलिए दोनों नेगेटिव हो गए, फिर ये नेगेटिव था इसलिए ए वन वाला नेगेटिव हो गए, और ऐसे बी वन वाला नेगेटिव होगा तो इसलिए बी वन वाला नेगेटिव हो गए। आखिरी तक आपको नजर आ रहा है, आखिरी तक आपको नजर आ रहा है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ लोगों की स्क्रीन से वो आखिरी वाला पोर्शन कट जाया करता है कई बार, तो इसीलिए तो समझ में तो आ ही गया होगा। अदरवाइज क्या अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, हो रहा है भाई, twice B one C one minus twice B one C one से कैंसिल हो गया, ऐसे ही twice C one A one इससे कैंसिल हो गया। अभी minus twice A one B one अब प्लस के twice A one B one से कैंसिल, ऐसे ही twice B one C one इससे कैंसिल, और ये माइनस वाला इससे कैंसिल, और कुछ, हाँ ये twice A one B one अब माइनस के twice A one B one से कैंसिल। आराम से देख लीजिए, हर प्लस वाले को खत्म करने वाला एक माइनस जरूर बैठा था, हर शेर के लिए एक सवा शेर यहां पर मौजूद था। इसे भी मैं मिटाऊंगा बच्चों। अब आपके पास में क्या आ रहा है, सब आप देख लीजिए, वो twice A B twice B C twice C वाले जितने भी टर्म्स थे, they all are cancelling each other. Now what exactly you are finding, आप A one square plus B one square plus C one square यहाँ भी है, यहाँ पर भी है, वहां पर भी है। So how many times totally we have added, we people have added them 4 times. So this is A one square plus B one square plus C one square. और रही बात बच्चों यहाँ पर ये, तो ये आपके पास में कुछ ऐसी पिक्चर बन जाएगी। न्यूमरेटर में we people have added them 4 times and denominator this is 3 times of ये, uh, 3 टाइम्स क्यों, क्योंकि रूट कर दी का स्क्वायर कर दिया तो रूट हट गया, ये आ गया, और ये दोनों आपस में क्या हो गया बच्चों, कैंसिल, और ये आपके पास में आ गया 4/3। So cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma plus cos square delta की वैल्यू 4/3 आ गई। पर याद करिए, स्मरण कीजिए, आपको तो कोसाइन वाला काम करना ही नहीं था, आपको तो साइन वाला करना था। पर लगे तो एक बात जरूर बता दूं बच्चों, ये भी अपने आप में एक तरह की प्रॉब्लम हो गई जिसका आंसर 4/3 है। पुस्तकों में आपको ये भी मिल जाएगी, मैंने आपको बोली नहीं थी लेकिन हो तो गई है सिंप्लीफाइड। अब आपको क्या करना है, जो निकालना है वो उस पर आ जाते हैं। अब आपके पास में ये तो प्रूव हो गया। अब इससे आप क्या कर सकते हैं बच्चों, कॉस स्क्वायर अल्फा की जगह अगर मैं 1 माइनस साइन स्क्वायर अल्फा लिखूं, इसी तरह से मैं इसे 1 माइनस साइन स्क्वायर बीटा लिखूं, इससे मैं यदि 1 माइनस साइन स्क्वायर गामा लिखूं और आखिरी वाले को यदि मैं 1 माइनस साइन स्क्वायर डेल्टा लिखूं, तो ये लिखने से मुझको दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। ये आएगा। अब 1 plus 1 plus 1 plus 1 4 minus ये साइन स्क्वायर अल्फा, ये साइन स्क्वायर बीटा, ये साइन स्क्वायर गामा, और ये sine square delta is equal to four by three, ये आ जाएगा आपके पास में। और four minus four by three करेंगे तो ये माइनस वाला टर्म उधर चला जाएगा और आप देखिए क्या आया, साइन स्क्वायर अल्फा का सम, भाई इन सबका सम हो गया ये, और चार तिया बारह में से चार जाते हैं तो आप आराम से एलसीएम लेकर देख लीजिए यही आएगा। सो क्या आ गया बच्चों, summation of sine square alpha is equal to कितना, eight by three. One plus one plus one plus one four times होगा, फोर बाय थ्री को जब एल एच एस पर लाएंगे तो प्लस का माइनस हो जाएगा। सॉल्व करके देख लीजिए, यही तो आपको प्रूव करना था बच्चों, तो कॉपी कर लीजिएगा। तो इस तरीके से समेशन साइन स्क्वायर अल्फा यानी कि sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma plus sine square delta की वैल्यू एट बाय थ्री आई। होप आपको समझ में आया है। फिर बोल रहा हूं कॉपी करिएगा। चलिए हमें अगली प्रॉब्लम बोली है बच्चों, if L one M one N one, सवाल लिखिएगा जरूर से, if L one M one N one, L two M two N two and L three M three N three are direction cosines of three mutual perpendicular lines, then prove that a line whose direction cosines are in ratio of L1 plus L2 plus L3, M1 plus M2 plus M3 and N1 plus N2 plus N3 will subtend equal angle with either of these three lines. I repeat, L1, M1, N1, L2, M2, N2, L3, M3, M3 are direction cosines of three mutual perpendicular lines. Then prove that a line whose direction ratios are in ratio of L1 plus L2 plus L3, M1 plus M2 plus M3 and N1 plus N2 plus N3 will subtend equal angles with either of these three lines. Uh, तीन परस्पर लंबवत रेखाओं की दिक् को जाए L1, M1, N1, L2, M2, N2 और L3, M3, N3 है। uh, सिद्ध कीजिए कि एक रेखा जिसके दिक् को जाए L1 plus L2 plus L3, M1 plus M2 plus M3, N1 plus N2 plus N3 के अनुपात में है, वो इन तीनों रेखाओं में से प्रत्येक रेखा के साथ समान कोण बनाएगी। वीडियो को पॉज करके कीजिए। मैं जानता हूं आप वीडियो को स्पीड में नहीं लिख पाए होंगे, प्रश्न को स्पीड में नहीं लिख पाए होंगे, और जिस स्पीड में मैंने बोला तो आप वीडियो को बार-बार चला चला कर कर सकते हैं। भाई ये एक अच्छी बात है वीडियो क्लास की, आम, आ, जिनको बड़े तल्लीनता के साथ में, बड़े कंसंट्रेशन के साथ में, बड़े अटेंशन के साथ में पढ़ने की आदत होती है, उन लोगों के लिए तो मैं समझता हूं कि ये जो वीडियो क्लास होती है ये भगवान का दिया हुआ एक बहुत बड़ा उपहार है। भगवान का विज्ञान भगवान ने बनाया, मेरा ऐसा मानना है।
कि भैया हम कुछ भी कर लें, भगवान से बड़ा कोई नहीं है। ये मेरा पर्सनल बिलीफ है, हो सकता है आप मेरे विचारों से इत्तेफाक ना रखें, ठीक है भैया, पर ये बड़ी प्यारी चीज़ है, क्योंकि जब मैं सोचता हूँ अपने बारे में कि यार मेरे टाइम पर ऐसी चीज़ें नहीं होती थी, तो नहीं होती थी भाई, तब साइंस ने उतनी प्रोग्रेस नहीं करी थी, तब इस तरह की चीज़ें नहीं अवेलेबल थी। अब तो कंप्यूटर हर घर में है, मोबाइल हर घर में है, टैब हर घर में है, और जब आप ये वीडियो देख रहे हो, हो सकता है तब तक बहुत कुछ और भी नया आ चुका हो मार्केट में। तो उनके लिए बड़े काम की चीज़ है कि बैठ जाओ या आपको रात को दो बजे पढ़ने की इच्छा हुई, ऑन किया, शुरू हो गया, भैया चलो सरदाना सर बड़बड़ किए जा रहे हैं, हम पढ़े जा रहे हैं, हमारा हमारे कॉन्सेप्ट भी अच्छे बन रहे हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स तो भरपूर मिल रहे हैं, इसमें तो कोई दो मत नहीं है। और बड़ी पर्सनलाइज्ड, बड़ी कस्टमाइज्ड ट्रेनिंग मिल जाती है हमको, बड़ी कस्टमाइज्ड ट्रेनिंग मिल जाती है। भाई हमें जिस टॉपिक को नहीं समझ में आया हम उसको दो बार पढ़ लें, तीन बार पढ़ लें, रिवाइज करना है, प्लेयर में स्पीड भी दे रखी है आपको, स्पीड बढ़ा दीजिए, फटाफट रिवाइज कर लीजिए। तो मज़े लेकर पढ़ेंगे तो मज़े आएंगे। मैं कोशिश करता हूँ मैं मज़े लेके पढ़ाऊँ, आपको मेरी बातों से मज़े आते हैं या नहीं आते मुझे नहीं पता, पर मुझे तो आते हैं। जब तक मैं मेरे लेक्चर को एंजॉय नहीं करूंगा तब तक मैं लेक्चर नहीं बनाऊंगा, मुझे एंजॉय होना चाहिए। मेरे वीडियो को रोककर प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिएगा अगर अभी भी नहीं कराए। देखिए कोई तीन लाइंस हैं जिनके डायरेक्शन कोसाइंस क्या है, L one, M one, N one. एक दूसरी लाइन जिसके डायरेक्शन कोसाइन क्या है, L two, M two, N two. और तीसरी लाइन जिसके डायरेक्शन कोसाइंस क्या है, L three, M three, N three. क्या खासियत है? खासियत यह है जनाब कि ये तीनों रेखाएं परस्पर लंबवत है, मतलब first second perpendicular, second third perpendicular है और थर्ड फर्स्ट भी परपेंडिकुलर है। तो परपेंडिकुलर हैं तो अभी आपने कंडीशन देखी थी उसकी क्या थी, वो ये आएगी। ऐसे ही L two L three plus M two M three plus N two N three की वैल्यू जीरो। ऐसे ही L three L one plus M three M one plus N three N one की वैल्यू भी जीरो आएगी। L one L two plus M one M two plus ये भाई परपेंडिकुलर है, हर दो लाइन, तीनों लाइन में से हर लाइन जो है वो आ, हर दो लाइंस म्यूचुअली परपेंडिकुलर, मतलब first second perpendicular, third first perpendicular, second third perpendicular, वो कंडीशन लगा दिया आपने, लगा दिया आपने। और तीसरी लाइन जिसके डायरेक्शन कोसाइंस, भाई ये गिवन आपको, ये गिवन है, मैंने मैंने मर्जी से नहीं लिखा है, उन्होंने कहा है इसलिए मैंने ऐसा करा। और तीसरी लाइन जिसके direction cosines L one plus L two plus L three M one plus M two plus M three और N one plus N two plus N three के रेशो में है, रेशो में मतलब ये डायरेक्शन कोसाइंस नहीं है, ये डायरेक्शन रेशोज आपको दे रखे हैं, ठीक है। तो आपको ये प्रूव करना है कि तीसरी चौथी लाइन जिसके दिक कोज्याएं इस अनुपात में है वो इन तीनों में से किसी के साथ में भी सेम एंगल बनाती है, वो तीनों के साथ में सेम एंगल बनाती है, यही मुझे प्रूव करना है। तो चलिए एक काम करते हैं, मैंने मान लिया कि ये जो डायरेक्शन कोसाइंस जिस रेशो में है, तीस जो चौथी लाइन है उसको मैंने मान लिया कि पहली वाली लाइन के साथ में उसने एंगल थीटा बनाया। सपोज कीजिए ये जो चौथी लाइन है इसने पहली वाली लाइन के साथ में एंगल कितना बनाया, थीटा बनाया। तो कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी, कॉस थीटा की वैल्यू होगी जनाब एल वन, ये कुछ ऐसे ही ये कुछ आएगा भाई, एंगल का फॉर्मूला लगाया A one A two plus B one B two plus C one C two, L one L two plus M one M two plus N one, तो ये और अपॉन में क्या, अपॉन में आएगा L one square plus M one square plus N one square, और यहां पर क्या L one plus L two plus L three का whole square, M one plus M two plus M three का whole square plus N one plus N two plus N three का होल स्क्वायर। भाई थोड़ी सी टाइम तो लगेगा, अब इनके सवालों में तो टाइम लगता है भैया। सो, मैंने मान लिया कि जो चौथी लाइन है जिसकी दिक कोज्याएं इस अनुपात में है, मतलब ये डायरेक्शन रेशोज हैं। सो, आप डायरेक्शन कोसाइंस को रेशो मान सकते हैं पर रेशो को कोसाइन नहीं मान सकते, आप यूं कह सकते हैं ना, क्यों? क्योंकि डायरेक्शन कोसाइंस तो यूनिक होते हैं पर रेशो इनफाइनाइट तरीके से होते हैं। अल्टीमेटली कोसाइंस भी रेशो ही हैं, पर रेशो कोसाइन कब होंगे? रेशो कोसाइन तब होंगे जब उनके स्क्वायर का सम वन हो। इतनी तो अगर आप लगा सकते हैं भाई, डायरेक्शन कोसाइन जिस रेशो में होता है उसे बोलते हो डायरेक्शन रेशोस, और डायरेक्शन रेशोस को आप इनफाइनाइट तरीके से लिख सकते हो, मतलब कोसाइन भी अल्टीमेटली रेशो हुए पर रेशो कोसाइन होंगे, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। सो, मैंने मान लिया ये जो चौथी लाइन है इसने पहली लाइन के साथ में एंगल थीटा सबटेंड किया, ये आपके पास आ गया। अब क्या करेंगे बच्चों आप, तो L A one A two plus B one B two plus C one C two upon A square plus B square plus C square, ये पिक्चर आपके पास आई। अब आप जरा यहां पर जरा देखें तो आ, ये क्या होगा बच्चों, इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए। इनका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो एल वन एल वन का एल वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो एल वन स्क्वायर। आपको ये एक लंबी सी स्टेप आएगी मेरे ख्याल से, तो लंबी सी स्टेप लिख देंगे। एल वन एल वन का मल्टीप्लाई करा तो ये आया, और एल वन एल टू का मल्टीप्लाई करा तो L one L two plus L one L three, बहुत अच्छी बात है। ऐसे इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो एम वन का स्क्वायर और M one M two plus M one M three, ऐसे ही एन वन का square N one N two plus N one N three whole upon में क्या, इन तीनों के स्क्वायर का सम कितना होगा वन, इन तीनों के स्क्वायर का सम वन, क्योंकि वो डायरेक्शन कोसाइन आपको बोला है, तो स्क्वायर का सम वन और उसका रूट भी वन होगा। और रही बात बच्चों, ये जो डिनोमिनेटर में लिखा है ये मैं यहां लिखे देता हूं। अब क्या होगा, इसका स्क्वायर खोलेंगे तो क्या होगा, इसका स्क्वायर खोलेंगे तो L one square plus L two square plus L three square, अब plus twice L one L two plus twice L two L three plus twice L three L one. भैया जब आप थ्री डी के सम्स कर रहे हो ना तो जरा जिगर थाम के काम करो, थोड़े पेशेंस के साथ में काम करो, क्योंकि पेशेंस तो ये मांगते हैं, क्योंकि टाइम तो इनमें लगता है। हमें चीजें पता होती हैं कि कई बार क्या हो रही हैं, बट फिर भी जब हम कम से कम बोर्ड एग्जाम को करने जाएंगे तब तो हमें ये सब चीजें करना ही पड़ेंगी। A square plus B square plus C square plus twice of M one M two plus twice of M two M three plus twice of M three M one. आहा क्या बात है भैया, क्या बात है, क्या बात है। हम्म, हम्म, जु, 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 जु। ये दिल ना होता बेचारा, कदम ना होते आवारा, जो खूबसूरत कोई अपना हम सफर होता है। ये दिल अरे माना उसका पता मैं नहीं जानता। चलिए भैया इधर आ जाइए, तो थोड़े थोड़े गाने का भी आनंद लेते चलिए भैया। आपको गाना कैसा भी लगे, मुझे सुर हो गाने के या नहीं हो, पर मैं तो गाऊंगा, क्योंकि भैया संजीव कुमार बहुत साल पहले कह के गए थे कि गाना आए या ना आए गाना चाहिए। संजीव कुमार ने नहीं कहा था, संजीव कुमार के लिए किशोर कुमार ने कहा था। किशोर कुमार का ही मैं गाना गाया था, जिनके गानों का मैं मुरीद हूं, दीवाना हूं, पागल हूं। अभी इधर आ जाइए बच्चों, यहां पर A square plus B square plus C square plus twice A B plus twice B C plus twice C A. यहां पर भी वही पिक्चर बनेगी भैया, यहां पर भी हम्म, हाँ वही पिक्चर बनेगी। अब क्या हो जाएगा बच्चों, अब आप जरा देखिए, अब आप न्यूमरेटर को यदि आप देखें तो न्यूमरेटर में आप क्या पाएंगे, चलिए न्यूमरेटर में आप क्या पाएंगे, L one square plus M one square plus N one square को आप एक साथ लिख दीजिए। लिख दिया, लिख देते हैं आपने L one square plus M one square plus N one square को एक साथ लिख दिया, ठीक है। और ये L one L two M one M two और ये आपके पास में जो आया, आ, आप क्या कर सकते हैं इसमें भाई, L one L two L one L two plus, एक सेकंड, जो आपके पास में ये आया इसे आप L one L two plus M one M two plus N one N two, आपने भाई इस, इस और इसको एक साथ लिख दिया, L one L two plus M one M two plus ये, और ऐसे ही क्या आपने क्या करा, L three L one plus M three M one plus N three N one. भाई क्या कर रहा भाई, मैंने इन दोनों को जो है ना तीनों को एक साथ लिख दिया, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। L three L one plus M three M one plus N three N one लिख दिया। और डिनोमिनेटर में यदि आप देखें तो ये रूट के अंदर जो लिखा हुआ है वो, अब ये L one square plus L two square plus L three square, M one square plus M two square plus M three square, और ऐसे ही है। सो आप एक काम कीजिए, इसमें से L one square plus M one square plus N one square, और फिर ये L two square plus M two square plus N two square, और फिर ये L three square plus M three square plus N three square. भैया आपने क्या करा, L one L one M one N one इनको एक साथ लिख दिया, ऐसे ही L two M two N two को एक साथ लिख दिया, ऐसे ही एल थ्री एम थ्री और एन थ्री को एक साथ लिख दिया। मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा। देखा, अब उसके बाद में बाकी जो बचा आपके पास में उसमें से आप टू कॉमन निकालकर L one L two plus M one M two plus N one N two. भैया समय लगेगा, समय लगेगा, मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं, पर मेरा प्रयास यह है कि हम अच्छे से समझ पाए, खाम खा हम जल्दबाजी में न रहें। Twice L one L two plus M one M two plus N one N two, बहुत बढ़िया। और ऐसे ही फिर twice L two L three plus M two M three plus N two N three, और plus twice L three L one plus M three M one plus N three N one. ये आपके पास आ गया twice of L two L three M two M three N two N three, और ऐसे ही ये आपके पास आ गया। अब आप जरा सु-, सुनिए, ये आपको जो L one M one N one, L two M two N two, L three M three M three जो दे रखे हैं, ये क्या है, डायरेक्शन कोसाइंस हैं, और चूंकि डायरेक्शन कोसाइंस है इसलिए इनके स्क्वायर का सम वन होगा। तो ये कॉस थीटा हमने माना है कि जो चौथी लाइन है इसने पहली लाइन के साथ में एंगल थीटा बनाया, तो ये पूरी वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, ये पूरी वैल्यू आ गई वन। और रही बात बच्चों ये पूरे ब्रैकेट की, तो इस पूरे ब्रैकेट की वैल्यू जीरो, क्योंकि ये तो गिवन है ना भाई, परपेंडिकुलर है, तो उसी से आ गई ये जीरो, और ऐसे ही ये वाली ब्रैकेट भी कितनी आ गई, जीरो। होप आपको ये समझ में आया है।
भाई ये पूरा जीरो और ये पूरा जीरो। और रही बात बच्चों इन, इनके बारे में, तो जरा गौर कीजिए ये क्या होगा, ये L one square plus M one square plus N one square की वैल्यू वन, ऐसे ही L two square plus M two square plus N two square की वैल्यू भी वन, और L three square plus N three square plus N, N three की स्क्वायर के सम भी वैल्यू वन। और बाकी जो बचा आपके पास में, ये जो, अ, आपको दिखाई दे रहा है, इसमें से ट्वाइस ऑफ इस पूरे की वैल्यू जीरो। क्यों, क्यों जीरो आई? क्योंकि परपेंडिकुलर है, उसके लिए कंडीशन ये गिवन थी, ये भी परपेंडिकुलर है इसलिए ये वैल्यू भी जीरो आएगी, और ये भी परपेंडिकुलर है इसलिए ये वैल्यू भी जीरो आएगी। तो it's not a big task for us. ये हो चुका बच्चों, ये हुआ। और कॉस थीटा की वैल्यू वन, और जहां तक डिनोमिनेटर का सवाल है बच्चों जीरो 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 और ये थ्री, सो ये कॉस थीटा की value one by root three. So we people have seen that the angle between the, uh, first line whose direction cosines are, uh, L1, M1, N1, and the line whose direction cosines are in ratio of L1 plus L2 plus L3 plus, uh, uh, M1 plus M2 plus M3 and N1 plus N2 plus N3, वो जो आपके पास में आ रहा है वो एंगल ही आ रहा है। तो चौथी लाइन ने पहली लाइन के साथ में जो एंगल बनाया वो ही आया। अब आप ये देखिए, ये जो एंगल आपके पास में आ रहा है, इस एंगल में कहीं पर भी L one, L two, L three, M one, M two, M three, N one, N two, N three आ ही नहीं रहा, वो इंडिपेंडेंट है उस बात से। तो उस बेसिस पे बोल सकता हूं कि जैसे पहली लाइन के साथ में एंगल ये आया, ऐसे ही इसका अगर दूसरी लाइन के साथ में एंगल निकालेंगे, तीसरी लाइन के साथ में एंगल निकालेंगे तो वो यही आएगा। भाई ये एंगल कहीं, ये एंगल कांस्टेंट आ रहा है, ये एंगल कांस्टेंट आ रहा है, ये L one, L two, L three, M one, M two, M three, N one, N two, N three, इनमें से किसी पर भी डिपेंड नहीं कर रहा। और अगर इनमें से किसी पर डिपेंड नहीं कर रहा तो स्वाभाविक बात है कि वो स्वतंत्र है, उसे वो तीनों के साथ में सेम एंगल बनाएगी। तो कैसे किया समझ में आया होगा, कर लीजिए भैया। सो ये आपके पास में, आ, था। चलिए ए-, ए-, एक और सम लिखिए। If L one M one N one L two, इसी में ही चलिए एक, एक, एक काम कीजिए, if L one M one N one L two M two N two and L three M three N three are direction cosines of three mutual perpendicular lines, of three mutual perpendicular lines, then prove that, prove that L1 upon M2 N3 minus M3 N2 is equals to M1 और N Two L one minus N one L two is equals to N one L two N three, हाँ नहीं, L two M three minus minus L three M two is equals to one. करिएगा। If L one L two L, L, L one M one N one, L two M two N two and L three M three N three are direction cosines of three mutual perpendicular lines, then prove that this. Video को पॉज करके कीजिए, देखिए क्या करेंगे। हमें क्या बोला है, ये तीन लाइंस के डायरेक्शन कोसाइंस हैं, तीन लाइंस के डायरेक्शन कोसाइंस हैं L one M one N one, L two M two M two और L three M three N three. ये तीन लाइंस के डीसीएस हैं। और गिवन क्या है, गिवन ये है साहब कि ये जो तीनों लाइंस हैं ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। भाई पहली लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस हैं L one M one N one और दूसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस है, पहली लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस इस रेशो में है, पहली लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस इस रेशो में है, दूसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस इस रेशो में, और तीसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस इस रेशो में है। ये है, और हमें ये प्रूव करना है। तो अब देखिए ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, ये दोनों लाइंस परपेंडिकुलर तो उसकी कंडीशन ये होगी, दोनों लाइंस परपेंडिकुलर उसकी कंडीशन ये होगी, और ये दोनों लाइंस परपेंडिकुलर उसकी कंडीशन ये होगी। अब आप एक काम कीजिए बच्चों, पहली और दूसरी लाइन को ही लीजिए आप, फर्स्ट और सेकंड को ही, फर्स्ट और सेकंड को ही लीजिए, मैं अभी थर्ड को ले ही नहीं रहा, उसके बगैर मेरा काम करने की कोशिश करता हूं। क्या करें, देखिए ये आपके पास आ रहा है। अब इसमें एल वन, एल वन के लिए देखे जाए, हम एल वन के लिए देखें तो एल वन के लिए क्या होगा बच्चों, एम टू एन थ्री। जरा गौर कीजिएगा, यहां पर हम यूं समझें कि हम इन इक्वेशंस को सॉल्व कर रहे हैं। ये जो दो इक्वेशंस मेरे पास बनी, तीसरी भी बनी, मुझे उसकी जरूरत नहीं थी इसलिए मैंने उसको मिटा दिया, आप चाहो तो तीसरी लिख सकते हो। अब जरा ध्यान करिए, आप कोई दो इक्वेशंस आपके पास में होती थी तो आप उनसे उनको सॉल्व करके सॉल्व करते थे, बिल्कुल वही यहाँ पर linear equation of two variables के लिए देखा जाए तो L1 के बटे में मैं क्या लिख सकता हूं, M two into N three, M two into N three minus M three into N two. L one के M two N three minus M three N two, और फिर एम वन के बटे में क्या होगा, ये लीजिए L two N three minus N two L three, अपॉन में एन वन, और फिर क्या होगा, अगर यहां पर देखा जाए तो L one M three minus L three M one. क्या करा मैंने, मेरे ख्याल से समझ में आया होगा। आप जरा ध्यान करने की कोशिश कीजिए, जब आपके पास में कोई तीन इक्वेशंस, दो इक्वेशंस दे रखी हैं तो आप कैसे सॉल्व करते थे? दो इक्वेशंस आपको दे रखी हैं और आपको उनको सिंप्लीफाई करना, तो how, how you we people proceed, इसी तरह से प्रोसीड करते थे। एक्स अपॉन क्या करेंगे आप, यहां से यूं कहा जाए कि मैं यहां पर L1, M1 और N1 को एलिमिनेट कर रहा हूं, मैं यूं कह सकता हूं। हम चाहें तो यहां लिख सकते हैं कि हम L1, M1 और N1 के लिए सॉल्व कर रहे हैं। हम हमारे वेरिएबल्स को क्या लेकर चल रहे हैं, L1, M1, N1 क्या लेकर चल रहे हैं। एक मिनट, मैंने, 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 अ, थोड़ा सा मुझे यहां पर काम करना पड़ेगा। मैं फर्स्ट और थर्ड इक्वेशन लेकर चलता हूं। मैंने थोड़ी सी गलती करी है, क्या करा मैंने, फर्स्ट इक्वेशन ये बनी थी और थर्ड इक्वेशन जो बनी थी जरा देखिए, L one L three plus M one M three plus N one N three. कुछ लोग कंफ्यूज हो गए होंगे ये कैसे आ गया, अब, अब, अब आप समझ सकते हैं। मैंने एल वन, एम वन और एन वन के लिए सॉल्व करा, ये L one, M one, N one, L one, M one, N one के लिए सॉल्व करा। तो एल वन के लिए M two into N three minus M three into N one, ये देखिए। फिर एम वन के लिए, एम वन के लिए N two into N three, L two into N three minus L three into N two, बहुत बढ़िया। और is equal to N one, N one के लिए क्या होगा बच्चों, L two into M three minus L three into M two, L three into, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, यहां पर थोड़ी सी गलती करी है, मैं एक बार फिर से कर देता हूं भैया, आप लोग अदरवाइज कंफ्यूज हो गए। देखिए ये तीन रेखाओं के दिक्खोज्याएं हैं जो कि परस्पर लंबवत हैं, और चूंकि वो परपेंडिकुलर हैं इसलिए L one L two plus M one M two plus N one N two is equal to zero. ऐसे सेकंड थर्ड भी होंगी और ऐसे थर्ड फर्स्ट भी होंगे। तो थर्ड फर्स्ट को लेता हूं, इन दोनों को L one L three plus M one M three plus N one N three. अब मैं यहां वेरिएबल किनको लेकर चल रहा हूं, जरा ध्यान दीजिएगा, L one M one N one, L one M one N one, इनको मैं वेरिएबल लेकर चल रहा हूं। तो कैसे सॉल्व होगी, एल वन के अपॉन में आप इस वे-, ये, ये भी वेरिएबल है, ये भी वेरिएबल है, ये भी वेरिएबल है, तो आप इन दोनों का मल्टीप्लाई कीजिए एम टू एन थ्री, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई कीजिए तो M three N two is equal to M one. M one में क्या होगा, अब यहां पर L two N three minus L three N two, L three N two बराबर एन वन। एन वन में क्या होगा बच्चों, L two M three, L two M three minus L three M two. मेरे ख्याल से आपको अब समझ में आ चुका होगा हमने क्या किया है, exactly what exactly I have done, ये समझ में आ चुका होगा आपको। सो ये पिक्चर बनकर आ गई आपके पास में। क्यों आ गई, भाई आपने क्या करा यहां पर, भाई तीन में से हर कोई दो लाइन, पहली दूसरी परपेंडिकुलर है, कंडीशन लगाई, दूसरी तीसरी भी परपेंडिकुलर है, वो भी आप लिख सकते हो, पर मैंने उसको यूज नहीं करा, वो लिख दीजिए आप चाहे तो। और फिर तीसरी पहली भी परपेंडिकुलर है वो, तो L one L two plus M one M two plus N one N two equals to zero, ऐसे ही L one L three plus M one M three plus N one N three equals to zero. अब L one L two, L one M one और N one, L one M one N one, इन तीनों को वेरिएबल्स लिया मैंने, बाकी सब उसके कोफिशिएंट्स हो गए। सो आप L1 के डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, L1 के डिनोमिनेटर में आप लिखेंगे M2 into this minus this, ये आपके पास आया। ऐसे ही M1 के डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, L2 M3 minus L3 N2, ये आपके पास आया। और फिर क्या बच्चों, N1 के डिनोमिनेटर में, N1 के डिनोमिनेटर में क्या होगा, N1 के डिनोमिनेटर में L2 M3 minus L3 M2, ये आपके पास आ गया, ये आ गया। हालांकि आप इसमें, इसमें अगर आप ध्यान करो तो इसमें बीच में माइनस लगा करता है, बीच वाले में जो होता है वो माइनस लगता है, पर अभी हम उसको प्लस लेके चल रहे हैं या माइनस लेके चल रहे हैं, कोई उससे हमें कोई खास फर्क नहीं पड़ना। आप चाहें तो उसको माइनस लिख सकते हैं, क्योंकि आप ध्यान कीजिए सेकंड वाला वेरिएबल के टाइम पर आप नेगेटिव लिया करते हो, तो ये आपके पास में आ गया। अब मैं रेशो प्रोपोर्शन की प्रॉपर्टी का यूज करूं तो मैं इससे क्या लिख सकता हूं, रेशो प्रोपोर्शन की प्रॉपर्टी का यूज करूं मैं तो मैं न्यूमरेटर को लिख सकता हूं under the root of L one square plus M one square plus N one square, ये लिखा। और डिनोमिनेटर का जहां तक सवाल है बच्चों, तो उससे मैंने लिखा, आ, उसे क्या लिखा, M two, M two into N three minus M three into N two का स्क्वायर, और ये क्या, L two N three minus L three N two का स्क्वायर, और ये क्या भैया, L two M three minus L three M two का स्क्वायर। भाई ये तो कैसे आया, ये मेरे ख्याल से आपको समझ में आ चुका है, हमने एलिमिनेशन कर दिया है सिंपली, तो वो हमारे पास में ये आ गया। और रेशो प्रोपोर्शन का मैंने फायदा उठाया भैया, सो न्यूमरेटर में भी अगर मैंने स्क्वायर किया तो डिनोमिनेटर में भी स्क्वायर किया, इधर भी रूट तो इधर भी रूट, ये हो चुका। अब आपके पास में जरा गौर कीजिए, ये जो है, ये तो मैंने कोई छेड़खानी नहीं करी, जैसा था वैसा का वैसा लिखा। और यहां यदि आप देखें बच्चों, सो ये जो आपके पास में है, ये सेकंड वाली और जो थर्ड वाली जो लाइंस हैं, उन दोनों लाइंस के बीच में जो एंगल बनेगा उस एंगल का साइन है ये। सेकंड और थर्ड लाइन जो बनेगी, सेकंड और थर्ड लाइन जो बनेगी, ये उनके बीच का क्या है, साइन है। क्या है उनके बीच का साइन, क्योंकि आप कॉस थीटा का फार्मूला क्या लिखते थे, L one L two plus M one M two plus N one N two, लेकिन आप साइन थीटा का फार्मूला क्या लिखते थे, under the root L two L, L two M one का square, L two M one minus L one, L one M two वगैरह वगैरह, वो आप लिख लीजिए, वो मैं बोलूंगा बार बार स्लिप ऑफ टंग होगा मुझसे वो। सो ये आपके पास में वन आ रहा है और ये भी जो आपके पास में आएगा ये आएगा साइन थीटा। सेकंड और थर्ड, अ, लाइन जो बनेगी, जो सेकंड और थर्ड लाइन जो बनेगी उन दोनों के बीच में एंगल का साइन होगा। ये सेकंड और थर्ड लाइन जो बनेगी उन दोनों के बीच में एंगल का साइन होगा, और दोनों के बीच में एंगल का साइन क्या है, एंगल है दोनों के बीच में, सेकंड थर्ड के बीच में 90 डिग्री है। सेकंड और थर्ड लाइन के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री है, और 90 डिग्री तो आप ये साइन 90 लिख दीजिए, और 1 का रूट होगा 1 और साइन 90 भी 1, तो ये आ गया आपके पास। हालांकि आप रूट लेंगे तो प्लस माइनस भी लिख सकते हैं यहाँ पर, तो प्लस माइनस लिख सकते हैं, इसलिए जो प्रूव कर रहा था वैसे तो मैंने इक्वल 1 दे रखा था, लेकिन अगर इक्वल 1 ना होता तो इक्वल, अ, प्लस माइनस 1 भी होता तो भी चलता, क्योंकि ये रेशो जो आ रहा है बच्चों, हम, अ, जो है आई रिपीट भैया ये जो है ये 1 होगा, ये भी 1 होगा, बट यहाँ पे प्लस माइनस भी लगा दिया जाए तो कोई हर्ज वाली बात नहीं है। क्यों, रूट लेंगे तो आप रूट लेने के बाद में प्लस माइनस लिख सकते हैं। ऐसा जब आप बोलते हैं सर रूट तो हमेशा पॉजिटिव लिखा जाता है, पर चूंकि ये रेशो लिया जा रहा है तो मैंने जैसा आपको कहा ना यहाँ पर माइनस वन होगा, तो इसलिए फिर वो अगर आप माइनस वन लेंगे तो वो भी वो चीज़ आ रही है। तो अगर इक्वल टू वन भी लिख दिया तो भी ठीक बात है, अदरवाइज माइनस वन, क्योंकि हम आ, किसी लाइन के अगर डायरेक्शन रेशोज एल एम और एन है तो उसके अपोजिट वाली लाइन के direction ratio minus L minus M minus N भी होंगे, तो वो लॉजिक भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। एनीवेज, सो ये क्या हुआ, ये सेकंड और थर्ड लाइन के बीच में जो एंगल हुआ उस एंगल का साइन थीटा था ये। और पहली बार तो चूंकि दिक् कोज्याएं थी तो दिक् कोज्याएं थी तो उनके स्क्वायर का सम 1 होगा, इसलिए सो ये कॉपी, अ, करिएगा बच्चों, एक और सम कीजिएगा। एक प्रॉब्लम आपको दे रखी है बच्चों, if L one M one N one, L two M two N two and L three M three N three are direction cosines of three coplanar lines, then prove that, then prove that L1, L2, L3, M1, M2, M3, N1, N2, N3 is equals to 0. यदि L1, M1, N1, L2, M2, N2 और L3, M3, N3 तीन समतलाकार रेखाओं, तीन सम, आ, कोप्लेनर को हिंदी में क्या बोलेंगे, समतलीय, तीन समतलीय रेखाओं की दिक् कोज्याएं हैं, तो सिद्ध कीजिए। ये वीडियो को रोक करके कीजिएगा अगर अभी भी नहीं किया है तो। देखिए तीन कोप्लेनर लाइंस, तीन कोप्लेनर लाइंस की डायरेक्शन कोसाइंस दे रखी है आपको, जरा समझिएगा भाई। एक लाइन ये रही, एक लाइन ये रही, ऐसी कोई लाइन है दो, और तीसरी लाइन ये रही, ये एक प्लेन में है।
एक प्लेन में है तीनों लाइंस भाई, ये फर्स्ट लाइन, ये सेकंड लाइन, ये थर्ड लाइन, ये तीनों एक प्लेन में, कोप्लेनर बोला है, मतलब these three are lying in a plane. ये रही पहली लाइन, ये रही दूसरी लाइन और ये रही तीसरी लाइन। पहली लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस क्या है? L one M one N one. दूसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस क्या है? L two M two N two. और तीसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस क्या है? L three M three N three. पहली लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस ये हैं और दूसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस ये हैं और तीसरी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस ये हैं। पहली रेखा के दिक् को जाएं ये हैं और दूसरी रेखा के दिक् को जाएं ये, तीसरी रेखा के दिक् को जाएं ये हैं। तीनों एक ही प्लेन में है। हमें प्रूव करना है ये। मैं फिर से बना रहा हूं बच्चों, पहली लाइन ये रही और दूसरी लाइन ये रही, तीसरी लाइन ये रही, ये तीनों एक ही प्लेन में है। आपको ये प्रूव करना है। तो आप एक काम कीजिए बच्चों, let direction cosines of a line perpendicular to plane, perpendicular to plane containing three given lines are L, M, N. Let direction cosines of a line, let direction cosines of a line perpendicular to plane containing these three given lines are L, M, N. मैंने जिस प्लेन में, भाई ये कागज के प्लेन में बना दी तीनों लाइंस, ये लाइंस मैंने कागज के प्लेन में बना दी, बना दी। आपने अपनी कॉपी के पेज में बनाई है, मैंने बोर्ड के पेज में बनाई, मेरे लिए ये कागज है, आपके लिए कॉपी ऑब्वियसली कागज है। सो मैंने क्या करा, एक प्लेन में ये बनाई। अब इन ती, इस, इस प्लेन के परपेंडिकुलर, इस प्लेन के परपेंडिकुलर किसी लाइन का डायरेक्शन कोसाइंस मैंने एल एम एन सपोज कर लिए। इस प्लेन के परपेंडिकुलर, इस प्लेन के परपेंडिकुलर किसी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस मैंने क्या सपोज कर लिए, बोलिए एल एम एन। अब एक बात दिमाग लगाइए भाई, ये तीनों लाइंस एक प्लेन में है, आराम से समझिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। ये तीनों लाइंस एक प्लेन में है, जिस प्लेन में है उस प्लेन के परपेंडिकुलर किसी लाइन के, उस प्लेन के परपेंडिकुलर किसी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस मैंने क्या सपोज कर लिए, बोलिए यस, एल एम एन मान लिए। अब वो जो मैंने चौथी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस मैंने अपने मर्जी से सपोज करे हैं, एल एम और एन मान लिए। ऑब्वियसली वो जो लाइन है वो इन तीनों के प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो वो इन तीनों लाइंस के भी परपेंडिकुलर होगी, वो इन तीनों लाइंस के भी परपेंडिकुलर होगी। पहली लाइन के परपेंडिकुलर होगी तो L one L two plus M one M two plus N one N two is equal to zero. बोलिए क्यों? क्योंकि ये जो चौथी लाइन जिसके डायरेक्शन कोसाइंस मैंने एल एम एन माने हैं वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है। इस प्लेन के परपेंडिकुलर तो लाजमी है बच्चों इस लाइन के भी परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि ये लाइन इसी प्लेन में तो है, ये लाइन इसी प्लेन में है। तो जो भी कोई लाइन इस प्लेन के परपेंडिकुलर होगी, ये लाइन इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, इस कागज के प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो ऑब्वियसली इस लाइन के परपेंडिकुलर होगी। तो ये आपके पास आया। ऐसे ही ये जो लाइन होगी वो इस सेकंड लाइन के परपेंडिकुलर होगी, क्योंकि ये लाइन कागज के प्लेन में है, और जो मैं चौथी लाइन जिसके मैंने डीसीएस एल एम एन माने हैं वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो इस लाइन के परपेंडिकुलर तो बनता है, इसके परपेंडिकुलर तो बनता है। ऐसे ही वो इसके भी परपेंडिकुलर होगी, तो ये भी आपके पास में, अ, पिक्चर बन जाएगी। क्या करा मैंने, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा बच्चों। ये बड़ी कॉमन सी बात है, अ, अ, जिसके बारे में आप लोगों को थ्री डी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, स्पेशल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भर भर के पढ़ने को मिलने वाला है आगे चलकर भी। I repeat बच्चों, ये तीनों लाइंस कागज के प्लेन में थी, ये तीनों लाइंस कागज के प्लेन में थी, है ये लीजिए, ये तीनों लाइंस कागज के प्लेन में थी। अब चौथी लाइन जो ऐसी ली है मैंने, भाई इसके डायरेक्शन कोसाइंस आपको L one M one N one दे रखे हैं, मेरे ख्याल से दिख रहा होगा आपको। इसके DCS L one M one N one, इसके L two M two N two और इसके L three M three N three. और जो चौथी लाइन जो मैंने, मैंने कागज के प्लेन के परपेंडिकुलर, जिस प्लेन में ये तीनों थी, आपको गिवन है तीनों लाइंस पर कोप्लेनर है, तीनों लाइंस कोप्लेनर है। अब आपको जो चौथी लाइन जो बतानी है, मैंने चौथी लाइन मैंने मानी है अपने मर्जी से, मैंने डीसीएस माने किसी लाइन के जो इनके प्लेन के परपेंडिकुलर है, इस लाइन के डीसीएस मैंने मान लिए एल एम एन। अब ये जो लाइन है वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर तो इसके परपेंडिकुलर होगी, तो वो आपने कंडीशन लगाई। ऐसे वो इसके भी परपेंडिकुलर होगी तो वो कंडीशन लगाई, ऐसे इसके परपेंडिकुलर होगी तो वो आपने लगाई। होप आपको समझ में आ चुका होगा। भाई मैंने क्या करा, इन तीनों लाइन से बनने वाला जो प्लेन था, क्योंकि ये तो गिवन है कि तीनों लाइन कोप्लेनर है, तो इन तीनों से बनने वाला जो प्लेन था इन तीनों से बनने वाला जो प्लेन था, मैंने उस प्लेन के परपेंडिकुलर कोई चौथी लाइन इमेजिन कर ली जिसके डीसीएस मैंने एल मान लिए। अब वो जो चौथी लाइन है वो इन तीनों के प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो लाजमी है इन तीनों प्लेन, इन तीनों लाइंस के भी वो परपेंडिकुलर होगी। तो आपने वो लगाया, ऐसे दूसरे के लिए, ऐसे तीसरे के लिए। अब आप जब इन से डिटर्मिनेंट की एक सिंपल सी बात भैया, eliminating L M N from equations first, second and third, इन तीनों से जब आप क्या करेंगे, एल एम एन को एलिमिनेट करेंगे, तो एलिमिनेट करेंगे तो क्या होगा, ये बनेगा L one M one N one, L two M two M three, और ये एल थ्री एम थ्री, एक minute, L one M one N one, L two M two और एन टू, और L three M three N three is equal to zero. ये आपके पास आ गया, तो ये बन गया। और इससे एलिमिनेट किया ये, और इस डिटर्मिनेंट को बाद में मैं इसमें कर सकता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ डिटर्मिनेंट की अगर तीन और रोज को कॉलम में या कॉलम को रोज में चेंज कर दिया जाए, एक्सचेंज कर दिया जाए, तो उसकी वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जो वैल्यू इसकी थी वही इसकी आएगी, सिंपल सी बात है। तो मैंने क्या करा बच्चों, आ, ये जो तीनों लाइंस जिस प्लेन में थी, तीनों लाइंस जिस प्लेन में थी, मैंने उस प्लेन के परपेंडिकुलर कोई चौथी लाइन इमेजिन कर ली थी। इन तीनों लाइंस से जो प्लेन बना, मैंने उसके परपेंडिकुलर कोई चौथी लाइन इमेजिन कर ली, मैंने उसके डीसीएस एलिमेंट सपोज कर लिए, और फिर मैंने ये देखा कि वो जो चौथी लाइन है जब वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर तो इसके परपेंडिकुलर होगी, वो इसके परपेंडिकुलर होगी, वो इसके परपेंडिकुलर होगी। बस लगा दीजिए, काम हो जाएगा, कॉपी करिएगा। चलिए, तो ये आपके पास आ चुका होगा बच्चों, एक और सम कीजिएगा। अब प्रॉब्लम कुछ ऐसी है साहब कि हम्म, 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 सोचना पड़ता है ना भैया, प्रॉब्लम बनाने के लिए मुझे सोचना तो पड़ेगा, ऐसा तो है नहीं कि आ, काम हो जाएगा, सोचा नहीं और कुछ भी दे दिया। तो चलिए जनाब, आपको दिया है if L one M one N one and L two M two N two are direction cosines of any two lines, of any two lines, then find direction, uh, ए, एक सेकंड मैं फिर से बोल रहा हूं, yes, if L1 M1 N1 and L2 M2 N2 are direction cosines of two lines, then find direction cosines of a line which is perpendicular to these two lines. करिए, दो रेखाओं के दिक् कोज्याएं आपको गिवन है। क्या गिवन है बच्चों? आपको गिवन है कि दो रेखाओं के दिक् कोज्याएं हैं L1 M1 N1 और L2 M2 N2। ये आपको गिवन है, है? और आपको क्या करना है? आपको ऐसी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड आउट करने हैं, आपको ऐसी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड आउट करने हैं जो इन दोनों के ही परपेंडिकुलर है, जो इन दोनों के ही क्या है, परपेंडिकुलर। तो देखिए भाई, एक लाइन के डीसीएस ये है, मतलब इनके स्क्वायर का सम वन होगा, दूसरी लाइन के डीसीएस ये है, मतलब इनके स्क्वायर का सम वन होगा। और मुझे उस लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस निकालने हैं, मुझे उसके डायरेक्शन कोसाइंस निकालने हैं जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है। कैसे करेंगे जरा देखिए, कैसे करेंगे जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है। तो चलिए सोचते हैं, प्रयास करते हैं। Let DCS of line perpendicular to above given lines are L M N. मुझे उस रेखा की दिक् कोज्याएं बतानी है जो इन दोनों रेखाओं के लंबवत है। मैंने माना कि उस रेखा की दिक् कोज्याएं हैं एल एम एन, मान लिए। अब वो इसके परपेंडिकुलर है तो L one L two plus M one M two plus N one N two is equal to zero. क्यों भाई? आपको ये दो लाइंस दे रखी हैं कि ये दो लाइंस हैं, बस ये दो लाइंस हैं। पहली लाइन के डीसीएस क्या है? पहली लाइन के डीसीएस हैं L one M one N one, दूसरी लाइन के डीसीएस है L two M two M two. और आपको उस लाइन के डीसीएस निकालने हैं जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है, आपको उस लाइन के डीसीएस निकालने जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है। तो मैंने मान लिया उसके डीसीएस क्या है, एल एम एन, तो अब वो इसके परपेंडिकुलर तो कंडीशन लग गई। ऐसे ये इसके परपेंडिकुलर है तो भी कंडीशन लग गई, ये लीजिए लग गई, ये आपके पास आ गया। अब हाँ, यहां से आप एल अपॉन क्या करेंगे, आपने वेरिएबल्स किसको लिया, एल एम एन को, आपने एल को देखा तो फिर क्या होगा, यहां पर डिनोमिनेटर में क्या आएगा, M one N two minus M two N one.
और फिर ऐसे ही m अपॉन क्या होगा, m के टाइम पर क्या होगा, इन दोनों का multiply L one N two minus L two N one. वो माइनस लगाना चाहिए, पर अभी मैं केवल रेशो की बात कर रहा हूं, इसलिए मैं ये अभी n के बारे में बात की जाए तो n के डिनोमिनेटर में क्या होगा, L one M two minus L two M one. ये मेरे ख्याल से आपको समझ में आया है। और इज इक्वल्स टू में मैं फिर वही काम कर सकता हूं। कौन सा काम? अच्छा, यहां पर एक बात बता देता हूं मैं आपको। यहां पर एक प्रश्न में मुझे ये बोला है कि दो रेखाओं के दिक् कोज्याएं ये हैं, आपको उस रेखा के दिक् अनुपात दिक् कोज्याएं ज्ञात करनी जो इन दोनों का परपेंडिकुलर है, जबकि आपको ये गिवन है कि इन दोनों के बीच में एंगल थीटा है। ये क्वेश्चन में मैंने मेंशन नहीं किया था, तो आप उसे ले लीजिएगा कि इन दोनों के बीच में एंगल कितना गिवन है आपको, थीटा। तो चलिए अब यहां पर ये क्या लिखा जाएगा, इसको मैं लिख सकता हूं root of L square plus M square plus N square. और डिनोमिनेटर का जहां तक सवाल है बच्चों, तो डिनोमिनेटर में क्या बनेगी पिक्चर आपके पास में, डिनोमिनेटर में आपके पास में पिक्चर बनेगी M one N two minus M two N one का square plus L one N two minus L two N one का स्क्वायर, और ये L one M two minus L two M one का स्क्वायर, ये आपके पास आया। ये कैसे करा मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अब ये तो जो लिखा था मैंने वो वैसा का वैसा लिखा, और रही बात बच्चों इसकी, तो ये है वन। क्यों है वन है? क्योंकि ये डायरेक्शन कोसाइन से स्क्वायर का सम वन होगा। और ये जो आप देख रहे हैं बच्चों जो डिनोमिनेटर में लिखा है, ये और कुछ नहीं बच्चों, ये इन दोनों के बीच के एंगल का साइन है। कोई दो लाइंस जिनके DCS L one M one N one L two M two N two है, उनके बीच में एंगल अगर थीटा है तो साइन थीटा की वैल्यू यही होती है जो लिखी है। तो ये आ गया one upon under the root of sine theta आएगा। आ, आ, नहीं, under the root of sine theta नहीं आएगा, इस पूरे की वैल्यू साइन थीटा होगी, क्योंकि साइन थीटा का फार्मूले में ही ये रूट आया करता था। आप ध्यान कीजिए, साइन थीटा के फार्मूले में ही ये रूट आया करता था, तो ये वन अपॉन साइन थीटा हो गया। तो इस तरीके से एल की वैल्यू क्या आ गई, इस तरीके से एल की वैल्यू आ गई आपके पास में क्या, M one N two minus M two N one whole upon sine theta. ऐसे ही एम की वैल्यू क्या आ गई बच्चों, L one N two minus L two N one upon sine theta. ऐसे ही अब वो माइनस आएगा प्लस आएगा वो आप सब मैनेज कर लीजिएगा बच्चों। और ऐसे ही एन बराबर क्या होगा, L one M two minus L two M one upon sine theta.
सो, किस तरीके से आ, मैंने इन दोनों के परपेंडिकुलर लाइन के डीसीएस निकाले, ये आपको मेरे ख्याल से समझ में आया होगा बच्चों। भाई सीधी सीधी बात है ना, अब कोई दो लाइंस, कोई दो लाइंस के डीसीएस आपको दे रखे हैं और आपको तीसरी लाइन के डीसीएस निकालने थे जो इन दोनों के परपेंडिकुलर हैं। कोई दो लाइंस के डीसीएस आपको दे रखे हैं और आपको उनसे तीसरी लाइन के डीसीएस निकालने हैं जो उन दोनों के परपेंडिकुलर है, तो वो कैसे निकलेंगे भाई? अपन ने मान लिए एल एम एन मान लिए, अब वो इन दोनों के परपेंडिकुलर, इसके परपेंडिकुलर है तो कंडीशन लगाई ऐसे इसके लिए, फिर एल एम एन को एलिमिनेट कर दिया आपने और यहाँ पर रेशियो प्रोपोर्शन का प्रॉपर्टी लगा दी, ये पिक्चर बन जाएगी। तो इस तरीके से आपके पास में आ जाएंगे। तो एल एम एन की वैल्यूज क्या आ गई मेरे ख्याल से समझ में आया होगा। एक और तरीके से करें कोशिश इसमें, चलिए करते हैं बच्चों। आप जरा आ, आपको दो लाइंस के डीसीएस दे रखे हैं, पहली लाइन के डीसीएस हैं L one M one N one और दूसरी लाइन के डीसीएस हैं L two M two N two, और ये भी गिवन है कि इन दोनों के बीच में एंगल थीटा है। आपको तीसरी लाइन के डीसीएस निकालने हैं जो इनके परपेंडिकुलर है। तो जरा आ, हम थोड़ा सा समझते हैं और चलिए हम थोड़ा सा हमारे डायरेक्शन रेशोज और डायरेक्शन कोसाइंस की जो का जो कॉन्सेप्ट है उसको थोड़ा सा और फिल्टर करने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा और मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं। हमें एक बात पता है कि कोई वेक्टर आर वेक्टर क्या होता है, A I cap plus B J cap plus C K K cap. अगर मैं लिखूं, मैं अगर ये लिखूं तो इस वेक्टर की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर क्या होगा, इस वेक्टर की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर, आप इस वेक्टर को उस वेक्टर के मॉडुलस से डिवाइड कर दीजिए। तो जब आप मॉडुलस से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, A I cap plus B J cap plus C K cap और अपॉन में ये आएगा, ये आपके पास आ गया, आ गया। और इसे आप क्या लिख सकते हैं, ए अपॉन ये जो रूट में लिखा हुआ है वो लिखा I cap plus B upon जो रूट में लिखा है वो जो है वो जे कैप और सी अपॉन जो रूट में लिखा है वो और के कैप। और जरा ध्यान कीजिए ये A upon this, B upon this, C upon this जिसे लिखते हैं, ये जो होता है इसी को आप डायरेक्शन कोसाइन कहते होते हैं। आप जरा ध्यान दीजिए ये क्या होता है, डायरेक्शन कोसाइंस। भाई डायरेक्शन कोसाइंस जो है वो A upon this, B upon this, क्यों? क्योंकि इन तीनों के स्क्वायर का सम वन होगा। तो ये पिक्चर आपके पास में आ गई। मतलब मैं यूं बोल सकता हूं कि डीसीएस से जो वेक्टर बनता है, डीसीएस से जो वेक्टर बनता है वो यूनिट वेक्टर बनता है। आप यूं समझ सकते हैं कि डीसीएस से जो वेक्टर बना वो क्या बना, यूनिट वेक्टर, और डीआरएस से जो बना वो वेक्टर हो गया। सिंपल सी बात है, डीआरएस से जो बना वो वेक्टर बन गया और डीसीएस से जो बनेगा वो unit vector. Obviously unit vector भी अपने आप में वेक्टर है, तो डीसीएस से भी आपको एक वेक्टर मिलेगा। जिस तरह से आप बोलते हैं ना कि यूनिट वेक्टर एक ऐसा वेक्टर होता है जिसका मॉडुलस वन होता है, डी भाई यूनिट वेक्टर क्या होता है? एक ऐसा वेक्टर जिसका मॉडुलस वन होता है, और डीसीएस क्या होता है? जिनके स्क्वायर का सम वन होता है। मतलब डीसीएस से जो वेक्टर बनेगा वो यूनिट वेक्टर ही बनेगा और कुछ नहीं। तो अगर कोई वेक्टर आपके पास में इस तरह का है जिसके आ, कोई लाइन ऐसी जिसके D R S A B C के रेशो में उस वेक्टर को मैं ऐसा लिख सकता हूं, तो उसकी डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर जो आएगा वो ये आएगा। सो ये डीसीएस से जो वेक्टर बना वो यूनिट वेक्टर हो गया। अब देखिए पहली लाइन के डीसीएस हैं ये, दूसरी लाइन के डीसीएस हैं ये। सो पहली लाइन से जो वेक्टर बना वो क्या बना, आर वन वेक्टर क्या बना, वो L one I cap plus M one J cap plus N one K cap. पहली लाइन से जो वेक्टर बना वो ऐसा बना। हाँ ऑब्वियसली वो एक यूनिट वेक्टर होगा, बट अगर वो यूनिट वेक्टर नहीं भी होता तो भी आपको इतनी तो अकल लग रही है। चलिए इसमें मैं अगर किसी आ, इसके मैग्नीट्यूड का मल्टीप्लाई कर दूं, भाई ये कौन सा वेक्टर है, ये कौन सा वेक्टर है, ये आपके पास में एक ऐसा वेक्टर है आ, जिसके डीसीएस हैं L one M one N one और जिसका मैग्नीट्यूड लेमडा है, क्योंकि आपने इसका तो मॉड वन आना है, इसका मॉड क्या आना है, एल की वैल्यू ये है, एम की वैल्यू ये है, एन की वैल्यू ये है, तो इसका मॉड वन आना है, और यहाँ पर लेमडा का मल्टीप्लाई कर दिया मतलब मैग्नीट्यूड लेमडा हो गया। सो जो पहला वाला वेक्टर बना वो ये वाला वेक्टर बना, और जो दूसरा वाला वेक्टर बना, आपको जो दूसरा वेक्टर बना वो क्या होगा, कुछ ऐसा, ये लीजिए भाई, ये इसका तो मैग्नीट्यूड वन आएगा, इसमें लेमडा टू का मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें लेमडा वन का। सो पहली वाली डीसीएस से जो वेक्टर बनेगा that can be express like this, और दूसरी वाली डीसीएस से जो वेक्टर बनेगा that can be express like this. पहली वाली डीसीएस से जो वेक्टर बना वो ये बना, दूसरी वाली लाइन से जो डीसीएस से जो वेक्टर बना वो ये बना। भाई इसका मैग्नीट्यूड वन होगा लेकिन इंटू लेमडा वन कर दिया तो इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड लेमडा वन आ गया। ऐसे दूसरी लाइन से जो बना उसका मैग्नीट्यूड लेमडा टू आ गया, आ गया। अब आपको क्या निकालना है, इन दोनों के परपेंडिकुलर आपको एक ऐसा वेक्टर निकालना है, या आपको इन दोनों के परपेंडिकुलर, भाई प्रश्न में क्या बोला है, इन दोनों के परपेंडिकुलर लाइन, इन दोनों के परपेंडिकुलर लाइन के डीसीएस निकालने हैं। मतलब मैं यूं कहूं इन दोनों से जो वेक्टर बना उस वेक्टर के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर निकालना है। तो बात तो वही हुई। फिर से बोल रहा हूं मैं, मैंने क्या बोला, ये वेक्टर है और ये यूनिट वेक्टर है। डीसीएस से जो वेक्टर बनता है वो यूनिट वेक्टर बनता है, और अदरवाइज जो डीआरएस से जो बनता है वो वेक्टर है। फिर मैं बोल रहा हूं जिस तरीके से डीसीएस भी डीआरएस ही होते हैं, पर डीआरएस डीसीएस हो जरूरी नहीं है, क्योंकि डीसीएस जिस रेशो में होते हैं उसी को बोलते हो डीआरएस। प्रिसाइजली अगर उनके स्क्वायर का सम वन है तो फिर वो डीसीएस हो जाते हैं, ये आप समझ चुके हो। तो ये भी यूनिट वेक्टर ही है। ऑब्वियसली ये वेक्टर कौन सा वेक्टर है, ये एक ऐसा वेक्टर है जिसकी डायरेक्शन तो आर वेक्टर की जैसी है और मैग्नीट्यूड वन है, है ना। अब आपको क्या बोला है, उस लाइन के डीसीएस निकालिए जो इन दोनों लाइंस के परपेंडिकुलर हैं। तो मैं यूं कह सकता हूं कि मैं एक ऐसा वेक्टर निकालूं, एक ऐसा यूनिट वेक्टर निकालूं जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है, क्योंकि डीसीएस से जो वेक्टर बनता है वो यूनिट वेक्टर ही बनता है, वो यूनिट वेक्टर ही बनता है। So I need to find out a unit vector perpendicular to plane containing these two. मुझे एक ऐसा इकाई सदिश ज्ञात करना है जो इन दोनों के लंबवत है। आपको मैं फिर बोल रहा हूं, आपको डीसीएस निकालने हैं मतलब यूनिट वेक्टर निकालना है। डीसीएस निकालने मतलब यूनिट वेक्टर निकालना है। एक ऐसा यूनिट वेक्टर जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है, मतलब इन दोनों के प्लेन के परपेंडिकुलर है। और जरा स्मरण कीजिए, जरा याद कीजिए, ऐसा वेक्टर जो किन्हीं दो वेक्टर्स के परपेंडिकुलर हो वो कैसे निकलता है, वो आप जरा ध्यान कीजिए। वो निकलता है plus minus R one vector cross R two vector upon modulus of R one vector cross R two vector. वो ऐसे ही निकलता था बच्चों। कोई दो वेक्टर्स ए और बी के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर कैसे निकलता है, दो वेक्टर्स के <coughs> सॉरी कोई दो वेक्टर्स के परपेंडिकुलर वेक्टर कैसे निकलता है, A cross B upon modulus of A cross B plus minus क्यों आया था, ये आपको समझ में आया होगा, क्योंकि दो डायरेक्शन दो होते हैं, एक बाहर की तरफ और एक अंदर की तरफ। सो वो ये आएगा। सो यहां पर यदि मैं R one vector cross R two vector निकालूं तो वो कैसे निकलेगा, ये आई कैप, ये जे कैप, ये के कैप, और ये होगा लेमडा वन एल वन, ये लेमडा वन एम वन, ये लेमडा वन एन वन, और ये लेमडा टू एल टू, ये लेमडा टू एम टू, और ये लेमडा टू एन टू। इस तरीके से निकलेगा ये। और फिर ये क्या होगा, आई कैप। इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो एम, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे M one N two minus L one lambda one lambda two, और ये क्या होगा बच्चों, एम टू एन वन। ये आई कैप आ गया, आया आपके पास में। और फिर जे कैप, जे कैप के टाइम पर आप माइनस करेंगे, माइनस करेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई कीजिए। So lambda one lambda two L one N two minus lambda one lambda two, और फिर क्या होगा बच्चों, इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या होगा, लेमडा टू एन वन। ये मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, ये वेक्टर था, अब इस वेक्टर के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर वो ये होगा, और उसको मैं ऐसा लिख सकता हूं, और ये जो होते हैं इन्हीं को बोलते होते हैं डीसीएस, इनके स्क्वायर का सम वन होगा, ये आ गया। मतलब डीसीएस से जो वेक्टर बनता है वो यूनिट वेक्टर बनता है, और डीआरएस से जो बनता है वो नॉर्मल वेक्टर बनता है। यूनिट वेक्टर भी ऑब्वियसली वेक्टर ही है, जिस तरह से डीसीएस डीआरएस का रेशो ही होता है। तो चलिए साहब, ये मैं मिटा रहा हूं, अगर आपने नहीं नोट डाउन किया तो जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि आ, आपके लिए शायद हो सकता है ये एक नई बात हो सकता है आपने ये पहले ही समझ लिया हो। अब आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए, जब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या होगा बच्चों, लेमडा वन लेमडा टू और L one M two minus lambda one lambda two L two M one, ये आपके पास आ गया। So R one vector cross R two vector आ गया आपके पास में। ये होप आपको ये तो समझ में आ चुका है। तो ये R one vector cross R two vector आया आया और फिर मैं आ, मैंने ये निकाला और फिर मैं क्या निकालता हूँ, इसमें से लेमडा वन लेमडा टू पूरे में से कॉमन आ जाएगा। तो चलिए मैं निकाल देता हूँ, lambda one lambda two common निकाल दिया। सो मैंने पूरे में से अगर इसको कॉमन निकाल दिया तो बाकी क्या बचा, M one N two minus M two N one I cap minus फिर क्या L one N two minus L two N one J cap, और फिर ये आपके पास में क्या, L one M two minus L two M one K cap, और ये ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, ये आ गया। अब आप क्या निकालेंगे, अब आप मॉडुलस ऑफ दिस निकालेंगे। तो इसका मॉडुलस कैसे निकलेगा बच्चों, इसका मॉडुलस जब आप निकालेंगे तो ये मॉडुलस जब आप निकालने जाएंगे तो under the root of A square plus B square plus C square या under the root X square plus Y square plus Z square, और ये भी मल्टीप्लाई में है इसलिए इसका भी स्क्वायर होगा, और बाकी फिर क्या होगा, बाकी फिर आपके पास में ये पूरी ब्रैकेट, और ये क्या होगा M one N two minus M two N one का स्क्वायर, एम टू सॉरी फिर क्या किसका square, L one N two minus L two N one का स्क्वायर, और फिर क्या L one M two minus L two M one का स्क्वायर। ये आपके पास आया, आ गया बच्चों। और ये मॉडुलस आया, ये मॉडुलस आया, और ये रूट निकाल देंगे तो ये रूट के बाहर आकर ये हो गया। और ये जो आपके पास में बाकी जो बचा बच्चों वो आप ध्यान कीजिए, वो और कुछ नहीं, वो साइन थीटा ही है। अगर आप ध्यान करें तो ये बाकी क्या है, this is nothing but sine theta, sine theta ही तो होगा। क्यों? अरे भाई आपको मालूम है इन दोनों लाइंस के बीच में एंगल का फार्मूला कॉस थीटा क्या होता है, L one L two plus M one M two plus N two N three plus L one L two plus M one M two plus N one N two, यही होता है। लेकिन साइन थीटा के टर्म्स में यही होता है, तो ये साइन थीटा ही तो हुआ, बाकी का बचा हुआ तो ये, और वो रूट सही भी होता था, तो ये आ गया आपके पास में। तो ये आया। अब आप एन कैप अगर निकालें तो एन कैप की वैल्यू क्या आई, एन कैप की वैल्यू आएगी प्लस माइनस, और R one vector cross R two vector की वैल्यू आप जो है वो यहाँ रखेंगे, तो मैं वो यहाँ रखूंगा और अपॉन में रखूंगा क्या, lambda one lambda two sine theta.
ये आपके पास आया। और न्यूमरेटर में क्या रखूंगा, न्यूमरेटर में रखूंगा बच्चों मैं लेमडा वन लेमडा टू, और ब्रैकेट में क्या बाकी जो आपके पास में है, चलो मैं वो भी लिख ही देता हूँ। क्या आ रहा है, M one N two minus M two N one I cap, और फिर क्या आपके पास में बाकी क्या आया, ये minus L one N two minus L two N one J cap. भैया जगह कम है मेरे पास में तो मैं बाकी का नीचे लिख रहा हूं यहां पर, ये प्लस में क्या साथ में L one M two minus L two M one K cap. थोड़ा सा वो बिगड़ गया है मामला, पर कोई बात नहीं। ये देखिए अब क्या होगा, ये दोनों आपस में क्या हो गए, कैंसिल हो गए। ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। कैंसिल हो जाने के बाद जो बचा हुआ हिस्सा वो मैं यहाँ लिखे देता हूं, तो वो थोड़ा सा काम तो भैया मेरा स्कैटर्ड हो जाता है, थोड़ा सा कंजेस्टेड हो जाता है, बट समझना है तो हमें दिमाग को तो जिंदा रखना पड़ेगा। अब आपके पास में क्या आ गया, ये आपके पास में आ गया M one N two minus M two N one I cap, फिर वो ब्रैकेट में वो जे कैप, और फिर वो ब्रैकेट में फिर के कैप, वो तो समझ में आ गया होगा। और अपॉन में क्या आया बच्चों, साइन थीटा। अब ये यूनिट वेक्टर आया, और यूनिट वेक्टर आया मतलब इससे जो आपको मिलेगा वो डीसीएस ही मिलेंगे। अभी अभी आपने देखा कि डीसीएस से जो वेक्टर बनता है वो यूनिट वेक्टर, तो आप अगर डीसीएस निकालें तो डीसीएस क्या आ रही है आप देख लीजिए, डीसीएस क्या बनेगी, M one N two minus M two N one whole upon में क्या बच्चों, साइन थीटा। ऐसे ही फिर जे वाले में, ऐसे ही के वाले में, तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। सो यूनिट वेक्टर जो होता है वो अपने आप में डीसीएस देता है और वेक्टर डीआरएस देता है। और आप एक वेक्टर में अगर किसी स्केलर नंबर का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपको उसी के पैरेलल या उसी की सपोर्टेड लाइन पर आपको और अलग अलग वेक्टर मिलते जाते हैं। तो वो वही बात थी। तो यहां आपको बोला था कि दो लाइंस के डीसीएस ये हैं, इन दोनों के परपेंडिकुलर लाइन के डीसीएस निकालिए, जबकि दोनों के बीच में एंगल थीटा गिवन है, दोनों के बीच में एंगल थीटा आपको गिवन था। तो आपने क्या करा, आपने क्या करा बच्चों, आपने उस स्थिति में आ, इन दोनों से बनने वाले वेक्टर्स इमेजिन कर लिए। भाई आ, इससे यूनिट, इससे जो यूनिट वेक्टर बनेगा वो ये बनेगा, अगर बाई चांस उस डायरेक्शन में लेमडा वन मैग्नीट्यूड का कोई वेक्टर होगा तो वो ये बनेगा, ऐसे इससे जो यूनिट वेक्टर बनेगा वो ये बनेगा, लेकिन इसकी डायरेक्शन में लेमडा टू मैग्नीट्यूड का वेक्टर ये होगा। अब आपको इन दोनों के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर निकालना है, आपको इन दोनों के परपेंडिकुलर लाइन के डीसीएस निकालने हैं, मतलब यूनिट वेक्टर निकालना है, और वो ऐसे निकलता है। क्रॉस प्रोडक्ट करा वही आया, मैग्नीट्यूड निकाला वही आया। ये साइन थीटा क्यों होगा आपको समझ में आ चुका होगा फार्मूला ये भैया ये तो। तो इस तरीके से हमारे पास में वो जो वेक्टर आया वो, तो अब उसके, अब ये यूनिट वेक्टर आया है मतलब इससे डीसीएस ही आएंगे। तो ये डीसीएस मैंने अभी एक्स वाला लिखा है, ऐसे वाई वाला, ऐसे जेड वाला भी आप कर सकते हो। तो कॉपी कर लीजिएगा भैया जो भी कुछ करा है। बहुत लंबे लंबे सम्स होते हैं इन पर, पर वो जो भी होते हैं वो करना तो पड़ेंगे भैया, लंबे हो छोटे हो जैसे भी हो करना तो पड़ेंगे, यही तो काम है। चलिए दो लाइंस के डीसीएस आपको दे रखे हैं L1 M1 N1 और L2 M2 N2, ये आपको डीसीएस दे रखे हैं और आपको इनके एंगल बाइसेक्टर्स के डीसीएस निकालने हैं। क्या निकालने हैं आपको? इनके एंगल बाइसेक्टर्स के डीसीएस। वीडियो को रोकिए और करिए। देखिए आपको क्या गिवन है यहां पर, आपको दो लाइंस के डीसीएस गिवन है, दो रेखाओं के दिक् कोज्याएं आपको गिवन है और आपको उनके कोणार्धक के दिक् कोज्याएं ज्ञात करनी है। तो कैसे किया जाए? करते हैं भैया कोशिश, कोशिश करेंगे तो ही तो बात बनेगी। ये लीजिए, हमारे पास में एक लाइन ये रही जिसके डीसीएस मुझको गिवन है एल एम एन और दूसरी लाइन के डीसीएस हैं एल एम और एन। पहली लाइन के डीसीएस हैं एल वन, सॉरी पहली लाइन के डीसीएस हैं एल वन एम वन और एन वन और दूसरी लाइन के डीसीएस है एल टू एम टू और एन टू, और इन दोनों के बीच का जो एंगल है आपको उस एंगल बाइसेक्टर आपके डीसीएस निकालने हैं, जबकि आपको इन दोनों के बीच में एंगल भी गिवन है, ये भी ले लीजिएगा, हो सकता है इसकी जरूरत पड़े, हो सकता है जरूरत ना पड़े। इन दोनों के बीच में एंगल गिवन है आपको, और आपको क्या करना है, आपको इन दोनों का जो कोणार्धक बना उसके डीसीएस निकालने हैं, मतलब इसके डीसीएस आपको निकालने हैं। तो क्या करें हम, देखिए हम एक काम करें, दोनों लाइंस जहां इंटरसेक्ट कर रही हैं उससे ओरिजिन नाम दे दिया, दे दिया, दे दिया साहब। अब आप एक काम कीजिए, क्या करेंगे इस स्थिति में, इसे ओरिजिन नाम दे दिया। अब इस डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर बनेगा, इस डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर बनेगा पहला वाला, वो क्या बनेगा, L one I cap plus M one J cap और प्लस एन वन के कैप। ये पहले वाले वेक्टर की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर बन गया, बन गया। ऐसे दूसरे वाले की डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर बनेगा वो क्या बनेगा, अभी आपने जो फंडा यूज किया, जो समझा कि डीसीएस से जो वेक्टर बनता है वो यूनिट वेक्टर बनता है, तो क्यों ना उसको यूज करें ना। सो पहले वाला यूनिट वेक्टर ये बन गया, दूसरा वाला यूनिट वेक्टर ये बन गया, ये यूनिट वेक्टर बना है, इकाई सदिश बना है। अब इसी की डायरेक्शन में अगर लेमडा मैग्नीट्यूड का कोई वेक्टर निकालूं तो वो लेमडा मैग्नीट्यूड का वेक्टर क्या होगा, एन वन वेक्टर। ये तो यूनिट वेक्टर था, लेकिन लेमडा वन मैग्नीट्यूड का अगर लेमडा मैग्नीट्यूड का वेक्टर अगर मैं निकालूं तो वो ये आएगा।
ये, और ऐसे ही दूसरे वाले की डायरेक्शन में भी लेमडा ही मैग्नीट्यूड का लिया, दोनों की डायरेक्शन में लेमडा मैग्नीट्यूड का ही लिया, दोनों की डायरेक्शन में सेम मैग्नीट्यूड का वेक्टर लिया। मैं यूँ कहूँ लिया मैंने भाई, पहली लाइन के डीसीएस हैं L1 M1 N1, दूसरी लाइन के डीसीएस हैं L2 M2 N2। तो पहली वाली लाइन से जो यूनिट वेक्टर बनेगा वो ये होगा, दूसरी लाइन से जो यूनिट वेक्टर बनेगा वो ये होगा। अब पहली वाली लाइन से लेमडा मैग्नीट्यूड का जो वेक्टर होगा वो ये होगा, और दूसरी लाइन से जो लेमडा मैग्नीट्यूड का वेक्टर बनेगा वो ये बनेगा। दोनों से सेम मैग्नीट्यूड का लिया, एज सच इन दोनों के भी मैग्नीट्यूड सेम थे, प्रिसाइजली वन थे, मैंने सेम मैग्नीट्यूड के लिए प्रिसाइजली लेमडा मैग्नीट्यूड के लिए। मैं डायग्राम को एक बार फिर से बनाऊँगा बच्चों और समझते हैं हम। आ, एक मिनट, ये लीजिए साहब, आपने ले लिए। पहली लाइन ये रही, दूसरी लाइन ये रही रही, दोनों ने जहाँ कट किया वो ये रहा। अब पहली लाइन से जो वेक्टर बना वो ये बना, दूसरी लाइन से जो वेक्टर बना वो ये बना, बना, ठीक बात है। अब इसको मैंने नाम दे दिया, चलिए एक काम कीजिए ए, और इसको मैंने नाम दे दिया बी, और इन दोनों की खासियत ये कि दोनों के मैग्नीट्यूड क्या है, सेम। सो पहला वाला जो N1 vector है वो ये रहा, और दूसरा वाला जो N2 vector है वो ये रहा, आपको नजर आ रहा है, ये लीजिए ये रहा रहा। अब आपने इन दोनों को ज्वाइन किया, कर दिया। सो पहले तो आप एक बात समझिए, अब पॉइंट ए जो होगा, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स होंगे lambda L one, lambda M one, lambda N one. Point A के कोऑर्डिनेट्स ये होंगे, और पॉइंट बी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? Lambda L two, lambda M two, lambda N two. क्यों? क्योंकि इससे जो वेक्टर मिला वो लेमडा के अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, तो वो आपके पास में भाई हम समझ सकते हैं ना कि अगर मैं कोई वेक्टर बोल रहा हूँ r equals to A I cap plus B J cap plus C K cap, तो इसका मतलब क्या है, ये एक ऐसा वेक्टर है, मैं यूँ बोल सकता हूं कि ये किसी ऐसे पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है जिसके कोऑर्डिनेट्स ए बी सी है। भाई मैं अगर आपसे बोलूं, सिंपल सी बात आपसे मैं बोलूं कि कोई पॉइंट के पीवी है ए बी सी, कोई पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है ए बी सी, किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है ए बी सी, तो उस पॉइंट को ओरिजिन से ज्वाइन करते हो तो जो बनता है उसे बोलते हो पोजीशन वेक्टर। तो वो पोजीशन वेक्टर क्या होगा, वो ये है। अब अगर पोजीशन वेक्टर ये है तो मतलब उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, क्योंकि दोनों ने जहां कट करा उसे आपने ओ नाम दे दिया, ओरिजिन नाम दे दिया, ये लीजिए। सो ये आपके पास में जो वेक्टर, ये वाला जो वेक्टर बना, ये कौन सा वेक्टर बना, ये आपके पास बना ओ ए वेक्टर, और ये कौन सा वेक्टर बना, ओ बी वेक्टर। अब ओ ए वेक्टर ये है, मतलब ये ए का पोजीशन वेक्टर है और ए का पोजीशन वेक्टर ये है, तो ए के कोऑर्डिनेट्स लाजमी है, ये आएंगे। ऐसे ही ये कौन सा वेक्टर है, ओ बी वेक्टर, मतलब ये बी का पोजीशन वेक्टर है, बी का पोजीशन वेक्टर मतलब बी के कोऑर्डिनेट्स ये आएंगे, आएंगे। अब इन दोनों का जो मिड पॉइंट होगा, इन दोनों का जो मध्य बिंदु होगा, लेट इट बी सी, वो क्या होगा, जो मिड पॉइंट होगा बच्चों वो कैसे निकलेगा, वो निकलेगा lambda L one plus lambda L two whole upon two, भाई X one plus X two by two, ऐसे ही Y one plus Y two upon two, ऐसे ही Z one plus Z two whole upon two. Hope आपको ये बात समझ में आई है। X one plus X two by two, Y one plus Y two by two, Z one plus Z two by two, lambda common निकल आएगा तीनों में से। सो ये अब आप जरा समझिए, ये दोनों साइड की भाई आपने एक ट्रायंगल ले लिया है, आपको इस एंगल बाइसेक्टर का डीसीएस निकालना है, इस एंगल बाइसेक्टर का डीसीएस निकालना है। मैंने यहां पर मेरी सहूलियत के लिए काम यह कर दिया कि मैंने यहां पर एक ट्रायंगल ले लिया ओ ए बी, और ये एक ऐसा ट्रायंगल है जिसकी ये दोनों साइड्स की लेंथ इक्वल है, और अगर किसी ट्रायंगल की दो साइड्स की लेंथ इक्वल होती है तो उसे आप बोलते हो आइसोसेलेस ट्रायंगल। और आइसोसेलेस ट्रायंगल की खासियत जानते हैं क्या होती है, कि जो उसकी मीडियन होती है वही उसकी एंगल बाइसेक्टर होती है। Isosceles triangle whose two side lengths are equal, और उसकी जो मीडियन होगी, मीडियन क्या होती है, किसी भी एक कॉर्नर और अपोजिट साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली line, line joining mid point of opposite side to the corner को आप बोलते हो मीडियन। तो आपको इस मीड, आपको इस एंगल बाइसेक्टर मतलब इस कोण को दो बराबर भागों में विभाजित करने वाली लाइन के डीसीएस निकालने हैं, और इसके डीसीएस वही होंगे जो इस मीडियन के होंगे। क्यों? क्योंकि ये इक्विलेट, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, और आइस, आइसोसेलेस समद्विबाहु त्रिभुज में, समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है बच्चों, उसकी जो मध्यिका होती है, जो मीडियन होती है, वही उसका एंगल बाइसेक्टर होती है। तो आपको आ, जो है ओसी एज सच इसकी मीडियन है, लेकिन बाई चांस यही इसका एंगल बाइसेक्टर हो गई, तो आपको इसी के डीसीएस निकालने हैं। तो चलिए, तो इसके बीस, इसके डीसीएस किस रेशो में आएंगे हम देखें। अगर ओसी वेक्टर को, तो ओसी वेक्टर क्या होगा, ओसी वेक्टर अगर हम निकालें तो वो क्या होगा बच्चों, आ, वो वेक्टर होगा, सी के कोऑर्डिनेट्स आ गए, सो आपके पास सी के कोऑर्डिनेट्स, अगर किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है तो फिर उसका पीवी निकालना is not a big deal. So वो क्या होगा, लेमडा इंटू क्या, L one plus L two upon two I cap, lambda M one plus M two upon two into J cap, <coughs> सॉरी भैया, तो ये आपके पास में ये आ गया। बहुत कई बार हम क्या होता है वेक्टर से कार्टेशियन फॉर्म में, कई बार कार्टेशियन से वेक्टर फॉर्म में, डीसीएस से आ, हम वेक्टर फॉर्म में आ गए, वेक्टर से डीसीएस में आ जाएंगे, तो ये तो डिपेंड करता है, अपना अपना मूड रहता है भैया। हमारे पास में ये ओसी वेक्टर आ गया, ओसी वेक्टर आ गया भाई, आपके पास में सी के कोऑर्डिनेट्स आ गए, आपने उस पॉइंट को ओरिजिन से ज्वाइन कर दिया, आपके पास में उसका पीवी आ गया, तो ये पोजीशन वेक्टर आ गया। ठीक बात है बच्चों, समझ में आ गया। अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करूं, ये ओसी वेक्टर आया तो मुझे तो ओसी वेक्टर नहीं, मुझे तो क्या निकालना है, मुझे तो डीसीएस निकालने हैं। तो डीसीएस क्या होंगे, उसके मॉडुलस से डिवाइड करेंगे। सो आप ओसी वेक्टर की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर निकालना चाहते हैं तो वो क्या होगा, वो वेक्टर अपॉन उसका मॉडुलस। तो इसका मॉडुलस भी निकाल दीजिए। चलिए इसका मॉडुलस निकालते हैं, तो मॉडुलस क्या होगा, ओसी वेक्टर का मॉडुलस क्या होगा, अंडर द रूट ऑफ ये लेमडा बाय टू तीनों में से कॉमन आ रहा है बच्चों, तो आप उसे कॉमन निकाल दीजिए और उसका स्क्वायर कर दीजिए। फिर स्क्वायर करेंगे तो L one square plus L two square plus twice of L one L two, और फिर इसका स्क्वायर करेंगे तो M one square plus M two square plus twice of M one M two, और फिर क्या साथ में N one square plus N two square plus twice of N one N two. Hope आपको बात भेजे में गई है। ये आ गया, इसको बाहर निकालेंगे तो ये लेमडा बाय टू हो जाएगा, और अपॉन में अंडर द रूट पे क्या, L one square plus M one square plus N one square की वैल्यू होगी वन। क्यों? क्योंकि वो डीसीएस हैं, उनके स्क्वायर का सम वन। इसी तरह से एल टू स्क्वायर plus M two square plus N two square का सम वन, और plus twice of L one L two plus M one M two plus N one N two, ये आया। और वन प्लस वन कितना होता है बच्चों, टू। वन प्लस वन होता है टू प्लस टू, और जरा ध्यान कीजिए वन प्लस वन टू और ये टू, और ये जो आपके पास में बच्चों ये क्या है, कॉस थीटा, ये कॉस थीटा है, ये दोनों के बीच में एंगल का फार्मूला जो होगा वो यही होगा। अब यहाँ लेमडा बाय टू कॉमन निकाल दीजिए, वो तो निकला पड़ा ही ऑलरेडी, और ये क्या हो जाएगा वन प्लस कॉस थीटा, ये लीजिए। और फिर अगली स्टेप में क्या होगा, लेमडा बाय टू और अंडर द रूट ऑफ टू, और वन प्लस कॉस थीटा को आप क्या लिखेंगे, two cos square theta by two, ये ये हो गया two cos square theta by two, two two jar four, जिसको आप रूट के बाहर निकाल देंगे। हम ओसी वेक्टर का मॉडुलस निकाल रहे हैं, तो वेक्टर उसका मॉडुलस क्या होगा, टू टू का स्क्वायर फोर, जो रूट के बाहर आके टू हो गया, सो ये हो गया टू इंटू और कॉस का थीटा बाय टू का रूट बच्चों कॉस थीटा बाय टू होगा, तो ये टू से टू कैंसिल, सो ये क्या आ गया lambda into cos theta by two. ये क्या आ गया ओसी वेक्टर का मॉडुलस, ओसी वेक्टर का मॉडुलस आ गया। और आपको क्या निकालना है, आपको डीसीएस निकालने हैं, मतलब आपको यूनिट वेक्टर निकालना है, तो वो क्या होगा, अब वेक्टर को आप उसके मॉडुलस से डिवाइड कर दो, वेक्टर आपके पास में ये है, इसमें से लेमडा बाय टू आपने कॉमन निकाल दिया पूरे में से, तो आपके पास में क्या आएगा, बाकी आपके पास में जो आएगा वो आएगा L one plus L two whole into I cap, M one plus M two whole into J cap, N one in plus N two whole into K cap. और अपॉन में अगर आप देखें बच्चों तो ये और कुछ नहीं, ये है lambda into cos theta by two, ये lambda into cos theta by two. और यहां पर क्या होगा बच्चों, लेमडा से लेमडा क्या हो गया कैंसल, और बाकी जो बचा वो L one plus L two I cap, M one plus M two J cap, N one plus N two K cap, और होल अपॉन में क्या कॉस थीटा बाय टू। तो ये आ गया। अब आपको डीसीएस निकालना है तो डीसीएस क्या होंगे, मेरे ख्याल से आपको समझने में कोई बड़ी बात नहीं होना चाहिए कि अब जो नई जो एंगल बाइसेक्टर बना उसके डीसीएस क्या होंगे, जरा देखिए। आई का कोफिशिएंट क्या आया, टू भी आएगा क्या डिनोमिनेटर में? हाँ, टू भी डिनोमिनेटर में आ रहा है बच्चों, तो ये two cos theta by two. ऐसे ही क्या M one plus M two upon में क्या two cos theta by two, ऐसे ही जेड वाला आ जाएगा। तो ये आपके पास में आ गया, मैंने वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, मेरा काम आसान हो गया। और थ्री डी जब आप पढ़े हैं, अभी तो थ्री डी की शुरुआत करिए, अभी तो थ्री डी में बहुत कुछ आपको पढ़ना है, तो आप देखेंगे भर भर के बीच बीच में वेक्टर्स यूज हुआ करेगा बाकायदा। कुछ कुछ आ, पुस्तकों में तो आपको ये भी दिख जाएगा कि एक वो पर्टिकुलरली चैप्टर बना दिया करते हैं, application of vectors in three D, application of vectors in three D, कि थ्री डी में वेक्टर्स कैसे यूज हो सकता है। तो मैं उसको अलग से ट्रीट नहीं करूंगा, मैं तो मिक्स करके ही काम करने वाला हूं भाई। थ्री डी कभी थ्री डी से हम वेक्टर में घुस जाएंगे, कभी वेक्टर से थ्री डी में आ जाएंगे, कभी कार्टेशियन फॉर्म से वेक्टर में आ जाएंगे, कभी वेक्टर फॉर्म से कार्टेशियन फॉर्म में आएंगे। त्रिविम ज्यामिति जैसे जैसे आप पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा, बट अभी मैं फिर भी बोल रहा हूं बच्चों, एक मिनट आपको आ, कि मुझे ऐसी कोई दो लाइंस जिनके डीसीएस है L one M one N one और L two M two N two, कोई दो लाइंस जिनके डीसीएस है L one M one N one और L two M two N two, और मुझे उन दोनों लाइंस के बीच में एंगल दे रखा है थीटा, और मुझे क्या पूछा है कि इनके एंगल बाइसेक्टर्स के डीसीएस निकालिए। तो क्या करा भाई, जो पहली लाइन और दूसरी लाइन में जहां कट करा उसी को ओरिजिन मान लिया, मान लिया। पहली डीसीएस से जो यूनिट वेक्टर मिलेगा वो ये मिलेगा, दूसरे से जो यूनिट वेक्टर मिलेगा वो ये मिलेगा। अब पहले से जो वेक्टर मुझे मिला, मैंने लेमडा मैग्नीट्यूड का वेक्टर लिया तो वो ये मिला, भाई ये यूनिट वेक्टर था, इसमें मैग्नीट्यूड लेमडा का मल्टीप्लाई कर दे तो ये आ गया। सो ये आपके पास में क्या आ गया, ये आ गया ओए वेक्टर। भाई अगर इस वेक्टर की लेंथ है लेमडा तो ये ओए वेक्टर आ गया, और ओए वेक्टर आ गया मतलब ए के कोऑर्डिनेट्स ये आ गए। आप लेमडा के अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये किसके कोऑर्डिनेट्स होंगे, ए ही के कोऑर्डिनेट्स होंगे। So these are the coordinates of A.
आ गए। इसी तरीके से अब बी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे भैया, आपने ओ बी वेक्टर लिया, ये भी उसी मैग्नीट्यूड का लिया। फायदा क्या हो गया, हमने इसे एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बना देने से, आइसोसेलेस ट्रायंगल बना देने से मेरे पास में मीडियन आ गई, मीडियन मैंने निकाली और मीडियन ही उसका एंगल बाइसेक्टर होगा। तो जो आपके पास में ए के कोऑर्डिनेट्स ये क्यों आए, क्योंकि ये आपके पास में ओ ए वेक्टर आया और ओ ए वेक्टर आया मतलब ए का पीवी आया, मतलब ए के कोऑर्डिनेट्स ये। भाई अगर किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स ए बी सी हैं तो उसका पीवी होता है ये। अगर ये वेक्टर ये है तो आप यूँ कह सकते हैं कि ओरिजिन से उस पॉइंट को ज्वाइन करने पर उस पॉइंट के पीवी होंगे ये, बस वो उसी का रेसिप्रोकल हमने चला दिया यहाँ पर। सो ये ए के पीवी आ गए, बी के पीवी आ गए, मतलब ए और बी के कोऑर्डिनेट्स आ गए। इन दोनों का मिड पॉइंट को जो है वो X one plus X two by two, Y one plus Y two by two, Z one plus Z two by two से हमने इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकाल दिए। अब हमने ओ सी वेक्टर निकाल दिया, तो ये ओ सी वेक्टर जो आया ये तो ओसी की डायरेक्शन में वेक्टर आया, पर मुझे तो क्या बोला है इसकी डायरेक्शन में आप बताइए डीसीएस, मतलब यूनिट वेक्टर बताइए। तो आपने मैग्नीट्यूड निकाला, वो ये आपके पास में आएगा एल वन के पास एम वन के पास एन वन स्क्वायर की वैल्यू वन, क्यों? क्योंकि वो डीसीएस है। ऐसे ही दूसरे केस में भी फिर आपके पास में ये एंगल कॉस थीटा का फार्मूला बन गया, सिंपल। तो ये ओसी वेक्टर आ गया। आपको आपको डीसीएस निकालना है, मतलब फिर मैं बोल रहा हूँ यूनिट वेक्टर निकालना, तो वेक्टर को उसके मॉडुलस से डिवाइड कर दिया, इस तरीके से हो गया। तो हमने किस तरीके से किया मेरे ख्याल से समझ में आया होगा। अच्छा, अब ये पहले आप नोट डाउन कर लीजिए, ये साइड में खड़ा हूं मैं, वो कॉपी कर लीजिए, ये कॉपी कर लीजिए, कर लिया आपने। अब आपको इन दोनों के बीच क्या करना है, एंगल बाइसेक्टर निकालना था, तो एंगल बाइसेक्टर के डीसीएस निकालने थे, तो आपने ऐसा करा। यहां पर जरा मैं एक बात आपको और बताऊं बच्चों, ये पहले कॉपी कर लीजिएगा क्योंकि मुझे मिटाना पड़ेगा, मेरे पास में जगह की कमी है ना भैया। सो देखिए यहां एक बात आप समझिएगा कि एक लाइन ये रही, दूसरी लाइन ये रही, ये ओ, आपने ये ए, ये बी, इनका एक बाइसेक्टर ये आया, इनका एक बाइसेक्टर ये आया था ओ सी। आप जरा दिमाग लगाइए, इनके बीच में एक एंगल ये बन रहा है, एक एंगल ये बन रहा है, तो एक बाइसेक्टर ये आया। लेकिन लगे हाथों हमें ये भी तो समझना पड़ेगा कि इन दोनों लाइंस के बीच में एक एंगल ये भी तो बन रहा है। भाई अगर ये थीटा है तो ये पाई माइनस थीटा होगा, ये तो रटी रटाई सी बात है। अगर ये एंगल थीटा है तो ये रटा रटाया पाई माइनस थीटा होगा, ये तो रटी रटाई सी बात है। सो, एक बाइसेक्टर इनके बीच में ये बना, तो एक बाइसेक्टर इनके बीच में ये भी तो बनेगा।
ये भी तो बनेगा इनके बीच में कि ये भी इनके एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दे, तो ये आपके पास में एक और वेक्टर बन गया। मानते हैं इस बात को? अब जरा सुनिए, अगर ओ ए के डीसीएस हैं एल एम एन या L one M one N one, अगर इसके डीसीएस हैं L one, L one M one N one, इसके डीसीएस ये हैं, तो ये जो लाइन बनेगी, मान लीजिए इसको ए डैश नाम दे दिया, तो इसके डीसीएस क्या होंगे, minus L one minus M one minus N one, नहीं होंगे। अगर किसी लाइन पी क्यू के डीसीएस हैं एल एम एन, तो क्यू पी के होते हैं minus L minus M minus N, ये तो आप जानते हो, तो ये हो गए, तो ये हो गए। और ओ बी का जहां तक सवाल है तो ओ बी का तो भैया वही है एल टू एम टू और एन टू, वही है। अब मैं एक काम करता हूं, मैंने लेमडा मैग्नीट्यूड का एक वेक्टर यहां लिया, ऐसे ही लेमडा मैग्नीट्यूड का वेक्टर मैंने यहां ले लिया। सो इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तो ये आपके पास में एक ट्रायंगल बनेगा। ये भी लेमडा मैग्नीट्यूड का लिया, जरा गौर कीजिएगा, और ये भी लेमडा मैग्नीट्यूड का लिया। सो ओबी वेक्टर क्या होगा, ओबी वेक्टर बिल्कुल वैसा का वैसे ही बनेगा। ओबी वेक्टर क्या बनेगा, ओबी वेक्टर बनेगा लेमडा इंटू आपके पास में क्या, L two I cap plus M two J cap plus N two K cap बनेगा। और रही बात बच्चों ओ ए डैश वेक्टर, तो ओ ए डैश वेक्टर क्या होगा, minus L one I cap minus M one J cap minus N one K cap बन जाएगा। ये आपके पास में आ गया O B vector, O B vector आपने निकाल दिया, ओ ए डैश वेक्टर निकाल दिया। भाई आपके पास में इन दोनों के बीच में एक ही एंगल नहीं है, अगर ये वाला एंगल है तो ये वाला एंगल भी है, ये तो आप जानते हैं। तो अगर यहाँ लेमडा मैग्नीट्यूड का लेंगे तो यहाँ भी लेमडा मैग्नीट्यूड का लेंगे, तो आपके पास में क्या आएगा। सो, अ, अब ये जो ओ डी वेक्टर होगा, अब आप इससे डी के पीवी निकालेंगे। सो आपके पास में बी के कोऑर्डिनेट्स हैं, बी के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, लेमडा एल टू, मैं, अ, lambda L two, lambda M two, lambda N two, B के कोऑर्डिनेट्स ये वो आपके पास में पहले से थे, लेकिन ए डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ए डैश के कोऑर्डिनेट्स मैं यहाँ लिख रहा हूँ बच्चों, डायग्राम थोड़ा सा कंजेस्टेड हो जाएगा और मैं दूसरी बार लिखना चाहता नहीं हूँ, इसलिए मैं जो लिखा हुआ है उसी का यूज करना चाहता हूँ। सो ये आ गए। सो, डी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, और जब डी के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे तो वो ये वाला तो प्लस रहेगा, लेकिन ये वाला क्या हो जाएगा, माइनस। मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, किसके, डी के कोऑर्डिनेट्स। भाई ये प्लस ये, अब, अब बी के कोऑर्डिनेट्स आपके पास में ये है, समझिएगा आप और कॉपी भी कीजिएगा, खुद से भी करिएगा। तो ये भी आपके पास में आएंगे और बी के कोऑर्डिनेट्स तो वही आए, लेकिन ए डैश के कोऑर्डिनेट्स ये आ गए। सो ओडी वेक्टर जो होगा, अभी आपने कौन सा वेक्टर निकाला था, ओसी वेक्टर।
ओसी वेक्टर निकाला था, अब ओडी वेक्टर। तो ओडी वेक्टर के टाइम पर, ओडी वेक्टर के टाइम पर बच्चों ये माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा, ये माइनस का हो गया। भाई मैंने बी को सेम रखकर ए को रिवर्स कर दिया। मैं ऐसा भी कर सकता था कि ए को सेम करके मैं बी को रिवर्स कर देता, भाई ओ ए को सेम करके बी को रिवर्स कर देता, तब भी वही पिक्चर बनती, ये वही का वही बायसेक्टर तो आता ही है, ऐसा भी हो सकता था। या बी को सेम करके ए को रिवर्स कर दिया तो ये आया। फिर यहाँ पर आप स्क्वायर करेंगे, सो ये आपके पास में जब स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर ये माइनस आएगा, यहाँ पर ये माइनस आएगा, यहाँ पर ये माइनस आएगा, ये माइनस हो जाएगा। ये कौन सा vector, OD vector, OD vector का मॉड ये आया। सो यहाँ माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाने से क्या होगा बच्चों, ये sine square theta by two हो जाएगा, ये sine square theta by two हो जाएगा। होप मैंने जो किया है वो सही किया है, क्योंकि जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो A square plus B square minus twice A B, वही पिक्चर बनेगी। मेरे ख्याल से तो मैं सही कर रहा हूँ, और अगर फिर भी गलती हो रही है तो आप देखिएगा। सो यहाँ पर ओडी वेक्टर का मॉडुलस जो आएगा वो यहाँ पर ये साइन में आ जाएगा। चलिए भैया हो गया। तो ये ओडी वेक्टर आया, ये कौन सा वेक्टर आया, ओडी वेक्टर का मॉड आया। लेकिन मुझे तो वेक्टर नहीं निकालना, मुझे तो उसकी डायरेक्शन में डीसीएस निकालना है, मतलब यूनिट वेक्टर निकालना है। तो यूनिट वेक्टर के डे के डे के डे के डे के डे ये आ जाएगा भैया, ये आएगा, और ये प्लस होगा लेकिन ये माइनस, ये प्लस होगा लेकिन ये माइनस, ये प्लस होगा लेकिन ये माइनस। वो आपको करना है भैया, कंजेस्टेड मामला हो रहा है, बट मैं दूसरी बार नहीं लिखना चाहता। ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, और ये कॉस नहीं, यहाँ पर साइन आएगा, यहाँ कॉस नहीं, यहाँ पर साइन आएगा, और यहाँ पर भी ऑब्वियसली कॉस नहीं साइन आएगा। सो ये लीजिए, इस तरीके से क्या होगा बच्चों, आपके पास में इन दोनों के बीच में दो एंगल बनेंगे। अब जब दो एंगल्स बनेंगे तो दो एंगल बाइसेक्टर्स भी आएंगे, और जो वो दो बाइसेक्टर्स आएंगे उनके डीसीएस किस रेशो में होंगे, L one plus L two था अपॉन में twice of cos theta by two, M one plus M two upon में ये, और यहाँ पर ये माइनस का हो जाएगा। ये देख लीजिएगा भैया मैंने माइनस वाइनस सही करा है या नहीं करा है। और मैं फिर बोल रहा हूं मैंने बी को सेम रखा है और ए को रिवर्स कर दिया है। मैं यूं भी कर सकता था कि ए को सेम करके मैं बी को रिवर्स कर देता, अगर बी को भी रिवर्स करता तब भी जैसा बाइसेक्टर ये वही का वही बाइसेक्टर ये होता। ऑब्वियसली अगर इस डायरेक्शन में लिया तब भी वही होता, उस डायरेक्शन में लेते तब भी वही होता। बस ये कि अगर आप वेक्टर फॉर्म में बोले तो अगर इस इधर है एल एम एन तो उधर हो जाते minus L minus M minus N.